Hello friends, welcome back. स्वागत है आपका Indian Economy, भारत की अर्थव्यवस्था के लेक्चर नंबर सेवन में, लेक्चर नंबर सात में। दोस्तों आज का हमारा ये लेक्चर जो हमारे पिछले तीन lectures, lecture number four, lecture number five, lecture number six, जहां पे हमने शुरुआत की कि इंडिया की इकोनॉमी किस तरीके से होगी, इंडिया की इकोनॉमी प्लान्ड इकोनॉमी क्यों होगी, या फिर प्लान्ड इकोनॉमी के बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्या हैं, टर्मिनोलॉजीज क्या हैं, उसको हमने स्टार्ट किया लेक्चर नंबर फोर के लास्ट पार्ट में। उसके बाद लेक्चर नंबर फाइव में हमने इंडिया की जो प्लानिंग रही या Planning in India रही उसको आगे बढ़ाया। और पिछला जो हमारा लेक्चर रहा लेक्चर नंबर सिक्स, उसमें हमने काफी डिटेल में जाने की कोशिश की कि Planning Commission के थ्रू या बाकी जो अलग अलग बेसिकली प्लान्स रहे इंडिया के इकोनॉमी में, भारत की अर्थव्यवस्था में, उनको एक एक करके आपके साथ डिटेल में हम डिस्कस करें। उनका क्या सेलिएंट फीचर्स रहे, क्या उनके कैरेक्टरिस्टिक्स रहे, किन चीजों में वो सक्सेसफुल रहे, किन चीजों में शायद इतना सक्सेसफुल ना रहे हों, इसके बारे में भी हमने आपसे बात करने की कोशिश की। हमने बात की सभी Five Year Plans की, हमने बात की बेसिकली ट्वेंटी पॉइंट प्रोग्राम की, हमने उसके अलावा भी जो गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स रहे या थॉट प्रोसेस रही कि इंडिया की प्लान्ड इकोनॉमी या इंडिया की इकोनॉमी में प्लानिंग को किस तरीके से आगे बढ़ाया जाए, कैसे एग्जीक्यूट किया जाए, कैसे उसको फाइन ट्यून किया जाए, कैसे उसको और ज्यादा इफेक्टिव, एफिशिएंट और रोबस्ट बनाया जाए, इसके बारे में काफी डिटेल में डिस्कशन करने की कोशिश की दोस्तों। उसी डिस्कशन को अब और थोड़ा आगे बढ़ाया जाए आज के लेक्चर में, जो हमारा Planning in India का पार्ट थ्री होगा। आज के लेक्चर में कुछ इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स कि कोई भी इकोनॉमी हो, कोई भी अर्थव्यवस्था हो, अल्टीमेटली उस इकोनॉमी का अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव होता है कि उसके जो सिटीजन्स हैं, वहां के जो कॉमन लोग हैं, उन तक उसका पूरा पूरा फायदा पहुंच सके। तो आज का लेक्चर सबसे पहले हम शुरू करेंगे Inclusive Growth के कॉन्सेप्ट से। उसके बाद कोई भी इकोनॉमी हो या कितना भी अच्छा आप प्लान बना लें, लेकिन एक्चुअली उसको रियल में एग्जीक्यूट करने के लिए आपको रिसोर्सेस चाहिए। रिसोर्सेस सेंट्रल गवर्नमेंट को चाहिए, रिसोर्सेस स्टेट गवर्नमेंट को चाहिए, रिसोर्सेस प्राइवेट सेक्टर को चाहिए और रिसोर्सेस आम जनता या कॉमन पीपल को भी चाहिए। इन रिसोर्सेस को कैसे मोबिलाइज किया जा सकता है, कैसे फंड किया जा सकता है, अलग अलग इन्वेस्टमेंट मॉडल्स बेसिकली क्या हो सकते हैं और नाइनटीन फिफ्टी वन से लगातार वो कौन कौन से डिफरेंट फेजेस रहे इंडिया में इन्वेस्टमेंट मॉडल्स के, क्या उनके अपसाइड्स रहे, क्या डाउनसाइड्स रहे, क्या शॉर्टकमिंग्स रही और कैसे उनसे लर्न करते हुए इंडिया, इंडिया के लीडर्स, Indian Economy आगे बढ़ती चली गई। उसके बाद हम इस बारे में भी बात करेंगे कि धीरे धीरे जब चीजें प्लानिंग से एग्जीक्यूशन की तरफ जाती हैं तो Resource Mobilization एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि अगर आपके पास रिसोर्सेज नहीं होंगे, पैसा नहीं होगा, फंड्स नहीं होंगे, तो प्लान कितना भी अच्छा आप बना लें उसको एग्जीक्यूट कैसे कर पाएंगे। लेकिन जब आपने अलग अलग इन्वेस्टमेंट मॉडल से उस Resource Mobilization को इंश्योर कर लिया तो फिर नेक्स्ट क्रिटिकल पाथ बेसिकली हो जाता है कि अब कैसे उन प्लान्स को आप ग्राउंड लेवल पे, जमीनी स्तर पे एग्जीक्यूट करेंगे। दोस्तों वो कौन कौन से मेथड्स रहे, चाहे वो सेंट्रल स्कीम्स रही, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स रही, चाहे वो एडिशनल असिस्टेंस रहा, एन सी ए रहा, नेशनल डेवलपमेंट एजेंडा रहा, इन सारी चीजों की भी आज हम डिटेल में डिस्कशन करने की कोशिश करेंगे। और जो हमारा अगला लेक्चर होगा, लेक्चर नंबर एट, वो एक्चुअली Planning in India की जो हमने शुरुआत की डिस्कशन की इस सीरीज की लेक्चर नंबर फोर से, उसको बेसिकली क्लोज आउट करेगा एक डिटेल डिस्कशन के साथ ऑन NITI Ayog कि वो क्या सिचुएशंस रही इंडिया में, कैसे सर्कमस्टांसेस चेंज हो गए, इंडिया एज ए कंट्री कैसे इवॉल्व हो गया, चाहे इकोनॉमी हो, चाहे पॉलिटी हो, चाहे सोसाइटी हो, चाहे टेक्नोलॉजी हो, चाहे एजुकेशन हो, चाहे एस्पिरेशंस हो, चाहे प्राइवेट सेक्टर हो, चाहे इंटरनेशनल कनेक्शंस ऑर्गेनाइजेशंस हो, या हमारी खुद की लर्निंग्स हो, जिसकी वजह से हमें लगने लगा कि एक्चुअली जो हमारा प्राइम इंस्टीट्यूशन रहा इतने डिकेड्स तक अंटिल दो हज़ार पंद्रह Planning Commission, जिसने हमेशा से बहुत सेंट्रल रोल, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया पूरी Indian Economy में या फिर Planning in India में, वो कैसे हमें दिखाई देने लगा या पूरी पॉलिटिकल लीडरशिप को कैसे ये चीज महसूस होने लगी कि अब ये इंस्टीट्यूशन शायद नए इंडिया के हिसाब से पूरी तरह तैयार नहीं है, अब शायद ये ऑब्सोलीट होने के कगार पे है, अब शायद जरूरत है कि एक और ज्यादा लीन मीन पावरफुल इंस्टीट्यूशन को लाया जाए जो कि ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी इंडिया या न्यू इंडिया का जो कॉन्सेप्ट है उसके आइडिया को सपोर्ट करने के लिए ज्यादा अच्छे से स्ट्रक्चर्ड हो, ज्यादा अच्छे से रिसोर्स्ड हो, ज्यादा अच्छे से ओरिएंटेड हो। और लेक्चर नंबर एट के साथ हमारा ये जो पड़ाव है, कारवां है, जो लेक्चर नंबर चार से शुरू हुआ Planning in India, उसको हम रैप अप करने की कोशिश करेंगे। उसके बाद lecture number nine, lecture number ten, lecture number eleven etcetera etcetera सारा नए नए कॉन्सेप्ट्स को Indian Economy से रिलेटेड या फिर इकोनॉमिक्स इन जनरल से रिलेटेड आपके सामने इंट्रोड्यूस करते रहेंगे दोस्तों। तो आइए without much ado let's begin with lecture number seven. जो प्राइमरी रेफरेंस हमने इस पूरी सीरीज या इनफैक्ट लगभग सभी लेक्चर्स जो हैं हमारे Indian Economy के जिस पर्टिकुलर रेफरेंस पे बेस्ड हैं वो हैं Indian economy by Ramesh Singh.
thirtieth thirteenth edition two thousand twenty one twenty two. उसके अलावा भी हमने कोशिश की है कि दूसरे रेफरेंसेस से भी कुछ मटेरियल हम लें और उस मटेरियल को आप आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करें दोस्तों। तो आइए, सबसे पहला जो हमारा कॉन्सेप्ट है लेक्चर नंबर सेवन का, जिसका नाम है Inclusive Growth. आपने कई बार इस चीज के बारे में सुना होगा। तो सबसे पहले यह इंपॉर्टेंट है कि Inclusive Growth, जो बहुत फेमस टर्मिनोलॉजी रही for a long long period, actually है क्या। इसको ब्रेक डाउन करिए। इंक्लूसिव एंड ग्रोथ, ग्रोथ का कॉन्सेप्ट हम बहुत डिटेल में समझ चुके हैं। इंक्लूसिव इंक्लूसिव का मतलब ऐसी ग्रोथ हो जिसका बेनिफिट, जिसके ब्रॉड बेस्ड बेनिफिट्स, जिसके फायदे सभी लोगों तक बराबर तरीके से पहुंच सके, सभी के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज जनरेट हो, सभी लोगों को उस ग्रोथ का पूरा पूरा फायदा मिल सके। कहीं ऐसा ना हो कि इकोनॉमी तो आपकी पंद्रह परसेंट पर एनम पे ग्रोथ कर रही है या ग्रो कर रही है, लेकिन सिर्फ टॉप फाइव परसेंट लोगों को ही उसका बेनिफिट मिले और जो बाकी पचानवे परसेंट पॉपुलेशन है उसको उस बेसिकली ग्रोथ का फायदा ना मिले दोस्तों। ऐसी ग्रोथ को आप कहेंगे नॉन इंक्लूसिव ग्रोथ। तो एक्चुअली यू एन डी पी हो चाहे हमारा इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान हो, और इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान कब से कब तक है? दो हज़ार सात टू दो हज़ार बारह। इन दोनों बेसिकली कॉन्सेप्ट से इंडिया और इंडिया की लीडरशिप, खासतौर से हमारे इकोनॉमिस्ट, फाइनली इस चीज को महसूस करने लगे कि इतने सालों, इतने डिकेड्स में इंडिया ने जो इकोनॉमिक ग्रोथ अचीव की है, हो सकता है उसका बेसिकली फायदा नीचे तक नहीं पहुंच रहा हो। इसका मतलब जो आइडियाज हैं ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के, उसमें जब तक इंक्लूसिवनेस नहीं आएगी तब तक हो सकता है ये मीनिंगलेस ही दिखाई दे for a large population of the country. And finally two thousand और दो हज़ार एक में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इवेंचुअली इस बारे में बहुत सीरियसली सोचने लग गई, कंसिडर करने लग गई कि किस तरीके से हमारी इकोनॉमी में इंक्लूसिवनेस को लाया जाए। और जब नाइनटीन नाइंटी वन में इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की शुरुआत हुई, उनकी परफॉर्मेंस को हम असेस करने लगे कि कैसी परफॉर्मेंस रही इन सारे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की, क्या वास्तव में उतने इफेक्टिव हैं जिस इफेक्टिवनेस की इस कंट्री को जरूरत है। तो इस पूरे रिव्यू के दौरान ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग फीलिंग निकल के आई कि इकोनॉमिकली तो हम ग्रो करना शुरू कर चुके हैं, लेकिन ये भी एक्चुअली सच है कि जो ये ग्रोथ हो रही है या वेल्थ क्रिएशन हो रहा है, सभी लोग शायद इसके पार्ट नहीं बन रहे हैं। इसका मतलब जो भी रिसोर्सेज हों, चाहे फिजिकल रिसोर्सेज हो, ह्यूमन रिसोर्सेज हो, जब तक सभी लोगों का इसका बेनिफिट नहीं मिल पाएगा, आपके इकोनॉमिक रिफॉर्म से, इकोनॉमिक ग्रोथ से उनके जो फ्रूट्स हैं वो डिसएडवांटेजेस या मार्जिनलाइज जो सेक्शंस हमारे सोसाइटी के, उन तक नहीं पहुंच पाएंगे, तो ऐसी इकोनॉमिक ग्रोथ को आप कंप्लीट नहीं कह सकते।
इसका मतलब जो हमारी ग्रोथ प्रोसेस है, रिफॉर्म्स नाइनटीन नाइंटी वन से लेके दो हज़ार, दो हज़ार एक तक, ऐसा लगता है कि जो बहुत बड़े सेगमेंट्स हैं हमारे इंडियन पॉपुलेशन के, ये इससे डिप्राइव्ड बेसिकली रह गए, इससे वंचित रह गए, इसका फायदा बेसिकली बहुत लार्ज पॉपुलेशन तक नहीं पहुंच सका। और इस इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की परफॉर्मेंस रिव्यू के दौरान जब ये चीज हमारे इकोनॉमिस्ट, हमारी लीडरशिप को समझ में आने लगी कि एक्चुअली ग्रोथ तो हम अचीव कर रहे हैं इकोनॉमिक रिफॉर्म से, लेकिन वो Inclusive Growth नहीं है। और इसी वजह से ये जो दो हज़ार, दो हज़ार एक का रिव्यू रहा, इसने ट्रिगर किया पूरी गवर्नमेंट या हमारी प्लानिंग प्रोसेस में एक नए थॉट प्रोसेस को, जिसको कहा गया कि एक्चुअली ग्रोथ ऐसी अचीव हो जो इंक्लूसिव भी हो, जो सभी को फायदा पहुंचा सके, जो हमारे डिसएडवांटेज एंड मार्जिनलाइज सेक्शंस हैं, स्पेशली हमारे scheduled caste, scheduled tribes, O B Cs, minorities, women, इन तक जब तक उस ग्रोथ और डेवलपमेंट का फायदा, पूरी प्रोसेस का फायदा नहीं पहुंच पाएगा, इस ग्रोथ को sustainable, meaningful, effective, broad based नहीं कहा जा सकता। अगर हम ऑफिशियल टर्मिनोलॉजी की बात कर लें तो रियल अटेंशन इंक्लूसिवनेस को दी गई eleventh five year plan from two thousand seven two thousand twelve. और इस फाइव ईयर प्लान में बहुत क्लियर पॉलिसी कि किस तरीके से इंक्लूसिविटी को इंक्लूड किया जाए हमारी ग्रोथ में, और ये जो मार्जिनलाइज सेक्शंस हैं, ये जो डिसएडवांटेजेस सेक्शन हैं, चाहे सोशली डिसएडवांटेज्ड हो चाहे इकोनॉमिकली डिसएडवांटेज्ड हो, इनको किस तरीके से इस इकोनॉमिक ग्रोथ का फायदा पहुंच सके। जो हमारा ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान रहा दो हज़ार बारह दो हज़ार सत्रह से, उसने जो इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान में Inclusive Growth का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ उसको और ज्यादा बेसिकली आगे बढ़ाया। और इसके बाद अगर आप ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान का ऑफिशियल स्लोगन देख लें तो ऑफिशियल स्लोगन है ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान का faster, sustainable and more inclusive growth. इसका मतलब inclusive growth eleventh five year plan से कॉन्सेप्ट स्टार्ट हुआ और ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में तो ये कोर वैल्यू बन गया हमारी पूरी planning process of Indian economy का। और Inclusive Growth को अचीव करने के लिए गवर्नमेंट ने दो क्लियर स्ट्रैटेजीज को डिवाइस किया। एक तो शॉर्ट टर्म, कि जल्दी से जल्दी हम शॉर्ट टर्म्स क्या मेजर्स ले सकें ताकि सभी को इसका फायदा पहुंचे, और दूसरा लॉन्ग टर्म पॉलिसी कि किस तरीके से हम शॉर्ट टर्म गेन से आगे सोचें कि इस Inclusive Growth के पूरे कॉन्सेप्ट को सस्टेनेबल बेसिकली बनाया जा सके।
सबसे पहले डिस्कस करेंगे कि वो short term policy measures basically क्या रहे। ये जो शॉर्ट टर्म पॉलिसी मेजर्स रहे Inclusive Growth इंश्योर करने के लिए, ये पर्टिकुलरली एम्ड थे कि किस तरीके से जो गुड्स हैं, सर्विसेज हैं, इनको जो हमारे डिसएडवांटेज और मार्जिनल सेक्शन है सोसाइटी के लिए, उन तक किस तरीके से जो बेयर मिनिमम और एसेंशियल गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनको पहुंचाया जा सके। और किस तरीके से आप ये करेंगे, ये आप करेंगे बहुत सारी सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स या सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स, जो कि एक्चुअली सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स दोनों मिलके रन करते हैं। क्या एग्जैक्टली हैं सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स या सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स, इसके बारे में कुछ टाइम के बाद आपके साथ हम बहुत डिटेल में डीप डाइव करेंगे, आपके साथ डिस्कशन करेंगे, तब आपका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स क्या होती हैं, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स क्या होती हैं। ये जो शॉर्ट टर्म पॉलिसी है, इसका पर्पस यही था कि जो सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स हैं या सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं, इनके थ्रू किस तरीके से हम जो हमारे डिसएडवांटेज्ड और मार्जिनलाइज्ड सेक्शंस हैं उन तक bare minimum essential goods and services को पहुंचा सके। अच्छा, कौन कौन से एरियाज इस शॉर्ट टर्म पॉलिसी में गवर्नमेंट ने कवर करने की कोशिश की होगी दोस्तों? सोच के देखिए, सोशल सेक्टर के बारे में सोचिए। जब भी आप वेलफेयर स्टेट के बारे में सोचें, जब भी आप basically bare minimum essential goods and services के बारे में सोचें, तो हमेशा सोशल सेक्टर आपके माइंड में आना चाहिए। पहला जो पॉलिसी एरिया हुआ वो हुआ food and nutrition. Food and nutrition जो हमारे डिसएडवांटेजेस मार्जिनलाइज्ड सेक्शंस हैं इन तक पहुंच सके, हमारी जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है वो इंक्लूसिव हो सके, उसके लिए गवर्नमेंट ने बहुत सारी स्कीम्स चलाई, जैसे Annapurna, Antyodaya, mid day meal scheme और दो हज़ार तेरह में नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट। तो फूड एंड न्यूट्रिशन। सेकंड हो गया हेल्थ केयर एंड सैनिटेशन। तो हेल्थ केयर और सैनिटेशन की फैसिलिटी हमारे सभी सेक्शंस तक पहुंच सके, उसके लिए national health mission, total sanitation campaign, ASHA, mission Indradhanush और अभी लेटेस्ट स्वच्छ भारत अभियान। दो important areas covered. Third important area हो गया हाउसिंग। इंदिरा आवास योजना, राजीव आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना, एटसेट्रा एटसेट्रा। और कई स्टेट्स में मुख्यमंत्री आवास योजना भी लॉन्च की गई है। चौथा इंपॉर्टेंट जो पॉलिसी एरिया रहा वो रहा drinking water, national rural drinking programme, Amrut Yojana etcetera. और पांचवा इंपॉर्टेंट सोशल सेक्टर रहा एजुकेशन, क्योंकि एजुकेशन के बिना तो डिस्कशन कभी कंप्लीट हो ही नहीं सकता। सर्व शिक्षा अभियान, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, model school schemes, etcetera etcetera.
तो ये पांच important social sectors, food and nutrition, health care and sanitation, housing, drinking water and education, ये पांच ऐसे सेक्टर्स रहे जो गवर्नमेंट ने basically short term policy measures जिसके थ्रू Inclusive Growth आप अचीव कर सकते हैं, अचीव करने की कोशिश की दोस्तों। अब आपको लग रहा होगा कि सब कुछ ठीक है, लेकिन क्या जिस मंशा से, जिस इंटेंशन से, जिस विगर से, पैशन ने गवर्नमेंट ने इन शॉर्ट टर्म मेजर्स को लॉन्च किया, उसकी क्या सक्सेस रही होगी? क्या हंड्रेड परसेंट अपने टारगेट्स को अचीव कर पाए या कुछ ड्रॉबैक्स भी देखने को मिले? दो इंपॉर्टेंट ड्रॉबैक्स। पहला कि ये जो शॉर्ट टर्म स्कीम्स थी, चाहे वो फूड एंड न्यूट्रिशन हो, हेल्थ केयर सैनिटेशन हो, हाउसिंग हो, ड्रिंकिंग वाटर हो, एजुकेशन हो, ये सारी की सारी स्कीम्स सब्सिडी बेस्ड थी। इसका मतलब जब तक गवर्नमेंट सब्सिडाइज करेगी तब तक ही लोगों को फायदा उसका हो सकेगा। और सब्सिडी के लिए आपको इसका मतलब कि सरकारी पैसा जो हमारा नेशनल एक्सचेकर है उससे बेसिकली पैसा या एक जगह का पैसा दूसरी जगह सब्सिडी में डाइवर्ट करना होगा। तो अगर आप फिस्कल पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें तो ये फिस्कली सस्टेनेबल स्कीम्स नहीं दिखाई दी, पहला ड्रॉबैक। दूसरा ड्रॉबैक कि जो स्कीम्स हैं इन्होंने जब तक सब्सिडी मिलती रही, मान लीजिए किसी को आप सब्सिडाइज रेट पे घर दे रहे हैं या आपको सब्सिडाइज रेट पे राशन दे रहे हैं, सब्सिडाइज रेट पे एजुकेशन दे रहे हैं, तो उसमें सब्सिडी के साथ वो कमोडिटी तो आप उसको दे देंगे, वो राशन तो आप उसको दे देंगे, लेकिन मान लीजिए पंद्रह दिन में राशन खत्म, उसके बाद क्या? तो जहां बात आ जाए कि सेल्फ डिपेंडेंट उस पॉपुलेशन को बनाया जाए, उनको केपेबल बनाया जाए कि जब उस सपोर्ट को गवर्नमेंट विड्रॉ भी कर ले तो भी वो जो सेक्शन है हमारी पॉपुलेशन का या वो हाउस होल्ड है हमारी पॉपुलेशन का, वो खुद इस लायक हो जाए कि वो खुद बेसिकली अपनी लाइफ ब्रेड अर्न कर सके। अगर आप अच्छी एजुकेशन दे दें, स्किल दे दें, अच्छा उनका जॉब लग जाए, उसके बाद गवर्नमेंट उनको सपोर्ट करे या ना करे, या अपना सपोर्ट को कम कर दे या ना कर दे, वो खुद सेल्फ डिपेंडेंट हो जाएंगे दोस्तों। तो दो मेजर ड्रॉबैक्स, पहला subsidy based model fiscally sustainable नहीं, दूसरा स्कीम्स ने उनको इमीडिएट रिलीफ तो दिया लेकिन उनको लॉन्ग टर्म में जो टारगेट पॉपुलेशन रही उसको सेल्फ डिपेंडेंट बनाने की तरफ फोकस नहीं किया। ये कुछ शॉर्ट टर्म मेजर्स हुए। वहीं गवर्नमेंट ने सोचा कि शॉर्ट टर्म मेजर से इमीडिएट रिलीफ हम इन सेक्शंस को दे सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली तो हमें सेल्फ डिपेंडेंस के साथ इनको सस्टेनेबल भी बनाना होगा। उसके लिए हमें शॉर्ट टर्म मेजर्स के साथ कुछ लॉन्ग टर्म पॉलिसी मेजर्स भी इंश्योर करने होंगे। तो आइए अब बात करते हैं in long term policy measures की।
जो लॉन्ग टर्म पॉलिसी मेजर्स रहे, इनका एक ही एम था कि किस तरीके से हम सेल्फ डिपेंडेंस और सस्टेनेबिलिटी एलिमेंट जो कि शॉर्ट टर्म मेजर्स में मिसिंग था उसको बेसिकली इस पूरे Inclusive Growth के कॉन्सेप्ट में इंसर्ट करें। गवर्नमेंट ने कई सारे डिफरेंट डिफरेंट अटेम्प्ट्स किए और ये अटेम्प्ट्स चार इंपॉर्टेंट एरियाज में हम बेसिकली डिवाइड कर सकते हैं। पहला कि जितनी भी स्कीम्स जो एम्ड थी पॉवर्टी एलिवेशन की तरफ या एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की तरफ, अगर आप पॉवर्टी एलिवेशन कर देंगे, एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर देंगे, तो सस्टेनेबिलिटी की तरफ आप मूव करेंगे, उनको सेल्फ डिपेंडेंट बनाने की तरफ आप मूव करेंगे। पहला major long term policy initiative. दूसरा कि जितने भी प्रोग्राम्स लॉन्च किए गए एजुकेशन से रिलेटेड, कि अगर आप लोगों को एजुकेट कर देंगे, स्किल्ड कर देंगे, खुद का जॉब वो खुद ढूंढ पाएंगे, तो एक्चुअली लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी या सेल्फ डिपेंडेंट वो बन जाएंगे। तीसरा इनिशिएटिव कि जो हमारी एजुकेशन है इसको कैसे वोकेशनलाइज किया जाए, कैसे जैसे कि इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूशंस को प्रमोट किया जाए ताकि रियल हैंड्स ऑन ट्रेनिंग हो, इंडस्ट्री के साथ बेटर कोऑर्डिनेशन हो सके, बेटर स्किल हो सके और बेटर एम्प्लॉयबिलिटी उनकी हो सके। और रीसेंट आइडिया स्किल डेवलपमेंट का कि किस तरीके से एजुकेशन को तो हम स्ट्रेंथन करें ही करें, लेकिन लोगों में स्किल डेवलपमेंट को भी बेसिकली और ज्यादा प्रमोट करें ताकि लॉन्ग टर्म में वो सेल्फ डिपेंडेंट होने के साथ साथ एक्चुअली ये फिजिकली सस्टेनेबल भी हो। तो poverty alleviation, education, vocationalization of education and skill development. Skill development और imparting right skills among the population, ये जो कॉन्सेप्ट था ये दो हज़ार आठ दो हज़ार नौ में बेसिकली लॉन्च किया गया through a skill development programme, जिसका नाम रखा गया नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, जो एक्चुअली एक joint venture not for profit company है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। और ओवरऑल टारगेट रखा गया उस वक्त कि दो हज़ार बाईस तक रफली पाँच सौ मिलियन जो हमारी सिटीजन्स हैं, मतलब रफली पचास करोड़ लोगों की जो स्किल है उसको हम स्किल इंपार्ट करेंगे या फिर उनकी जो स्किल्स हैं उनको बेटर बनाएंगे, अपस्किल बेसिकली करेंगे। और किस तरीके से करेंगे, जो हमारा प्राइवेट सेक्टर इनिशिएटिव्स हैं उसको हम हमारे गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स के साथ किस तरीके से पूल कर सकें, सिनर्जाइज कर सकें या हैंड्स बेसिकली ज्वाइन कर सकें कि जो हमारा स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम है उसकी फंडिंग हो, उसकी इफेक्टिवनेस हो, उसकी रेलेवेंस हो। आप ऐसी स्किल दे दें जो इंडस्ट्रीज को जिसकी जरूरत ना हो, तो फिर वो skill development programme complete failure ही होगा। और जब दो हज़ार चौदह में नई गवर्नमेंट ने बेसिकली टेक ओवर किया तो एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया गया जिसका नाम स्किल इंडिया रखा गया दोस्तों। तो इस तरीके से कुछ शॉर्ट टर्म मेजर्स और कुछ लॉन्ग टर्म मेजर्स, और इस तरीके से Inclusive Growth का जो कॉन्सेप्ट दो हज़ार दो हज़ार एक के रिव्यू में निकल कर आया, उसको eleventh five year plan दो हज़ार सात दो हज़ार बारह का जो फाइव ईयर प्लान रहा उसमें फॉर्मली इंक्लूड किया गया। और उसके बाद जो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान फॉर्मुलेट हुआ दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह, उसके तो मेन स्लोगन में ही इसको इंसर्ट एम्बेड कर दिया गया। जो इलेवेंथ Planning Commission है या इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान है, इन्होंने ये कहा कि Inclusive Growth तभी इंश्योर की जा सकती है जब आप एक्चुअली एक डिग्री ऑफ एम्पावरमेंट ऐसी क्रिएट कर देंगे अपनी पॉपुलेशन में जिससे लोगों को लगे कि पूरी डेमोक्रेटिक पॉलिटी या इकोनॉमिक एक्टिविटीज में सभी का होल हार्टेड पार्टिसिपेशन इंश्योर किया जा रहा है। दोस्तों, अगर आप डिसएडवांटेज या मार्जिनलाइज ग्रुप्स हमारे हैं उनको एम्पावर करेंगे तो एक्चुअली आप सही मायने में Inclusive Growth की तरफ मार्च करेंगे, अचीव कर पाएंगे। जो इंडिया की डेमोक्रेटिक पॉलिसी रही है, और ये एक्चुअली और ज्यादा रेलेवेंट हो गया जब हमारी थर्ड लेयर जो डेमोक्रेसी है, खासतौर से पंचायती राज इंस्टीट्यूशन और हमारा सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट जब लाया गया नाइनटीन नाइंटीज़ में, उसके बाद जो अपॉर्चुनिटीज हैं एम्पावरमेंट की और पार्टिसिपेशन है अलग अलग ग्रुप्स का, चाहे वो शेड्यूल कास्ट हो, शेड्यूल ट्राइब्स हो, ओबीसीज हो, विमेन हो, एटसेट्रा, माइनॉरिटीज हो, इनको एम्पावर करना और ज्यादा जरूरी होता हुआ दिखाई देने लगा। साथ ही साथ यह भी क्लियर हुआ कि अगर आपको इफेक्टिवली Inclusive Growth को लागू करना है तो आपको और ज्यादा डेलीगेशन देने होंगे जो हमारे पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस हैं या हमारी लोकल बॉडीज हैं। और इन सभी कॉन्सेप्ट्स को इवेंचुअली हमारे इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान, हमारे ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में इंक्लूड किया गया कि सिर्फ ग्रोथ ही सफिशिएंट नहीं है, सिर्फ डेवलपमेंट ही सफिशिएंट नहीं है, जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है वो इंक्लूसिव हो और इंक्लूसिव के साथ वो सस्टेनेबल हो और सस्टेनेबिलिटी के साथ वो इस टाइप से हो कि जो भी टारगेटेड पॉपुलेशन है उसको इवेंचुअली वो सेल्फ डिपेंडेंसी की तरफ ले जाए। सो इंक्लूसिवनेस एंड सस्टेनेबिलिटी हमारी प्लानिंग प्रोसेस के दो इंपॉर्टेंट इंटीग्रल पार्ट बन गए from two thousand two thousand one onwards. Officially हालांकि eleventh five year plan two thousand seven two thousand twelve में इसको इंक्लूड किया गया। एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर अगर आप Inclusive Growth स्ट्रैटेजी का समझ लें तो ये पिवोटेड है कि जो भी जी डी पी है, मान लीजिए ग्रोथ है, क्या वो अपने आप में एंड है? मतलब क्या किसी भी इकोनॉमी का, किसी भी कंट्री का सिर्फ अल्टीमेट एम इतना ही होना चाहिए कि दस परसेंट हमारी ग्रोथ रेट हो जाए, या जो भी हमारी ग्रोथ रेट है, चाहे वो पांच परसेंट है, सात परसेंट है, दस परसेंट है, जो भी ग्रोथ रेट है, एक तो ग्रोथ रेट हाई हो, दूसरा उस ग्रोथ रेट का सबको फायदा मिल सके।
I think option number two. So G D P should not be treated as an end in itself, but G D P is just a means to achieve an end. और एंड क्या है? हमारी Inclusive Growth, सभी को उसका बेनिफिट पहुंचाना। अच्छा, आप अचीव कैसे करेंगे? कोई भी चीज आप करते हैं, जब तक आप उसको मॉनिटर नहीं करेंगे, उसको फॉलो अप नहीं करेंगे, उसके एग्जैक्ट मॉनिटरेबल टारगेट्स आप सेटअप नहीं करेंगे, तब तक आप समझ ही नहीं पाएंगे कि आप जो इनिशिएटिव्स ले रहे हैं या इंक्लूसिविटी के जो आपके पैरामीटर्स हैं उस पर वास्तव में आप कैसा परफॉर्म कर रहे हैं। तो Inclusive Growth स्ट्रैटेजी का जो तीसरा बड़ा कंपोनेंट रहा, short term policies, long term policies के साथ साथ मॉनिटरेबल टारगेट्स को भी सेट किया गया। और कोशिश ये रही कि मॉनिटरेबल टारगेट्स ऐसे हों जो हमारी multi dimensional economic and social objectives हैं Inclusive Growth के, उनको आप टाइमली रिव्यू बेसिकली कर सकें। इसके अलावा एफिशिएंट और timely implementation different different projects का, डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स का, उनको पीरियोडिक रिव्यू आप कैसे करेंगे, उनका बेनिफिट नीचे तक पहुंच रहा है नहीं पहुंच रहा है, ये सारी चीजें भी Inclusive Growth का एक इंपॉर्टेंट पार्ट बन गई दोस्तों। तो मुझे लगता है अब आपको Inclusive Growth का एक्चुअली कॉन्सेप्ट क्या है, क्या उसके की कंपोनेंट्स हैं, किस वजह से Inclusive Growth की कमी इंडियन लीडर्स को, Indian Economy को, पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन को, हमारे इकोनॉमिस्ट को महसूस होने लगी, और अर्ली टू थाउजेंड से जो थॉट प्रोसेस स्टार्ट हुई, जो कि इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान में प्रॉपरली ऑफिशियली फॉर्मुलेट हो पाई, एम्बेड हो पाई, ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान में उसको और आगे ले जाया गया, कुछ शॉर्ट टर्म पॉलिसीज लॉन्च की गई, लेकिन उसको सस्टेनेबल और सेल्फ डिपेंडेंट बनाने के लिए ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान के बाद उसको और ज्यादा स्ट्रेंथन किया गया। आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम अपने दूसरे सब टॉपिक पर मूव करते हैं कि आपने प्लान्स बना लिए, आपने ये भी प्लान्स में इंश्योर करने की कोशिश की कि जो भी हमारा ग्रोथ टारगेट है, स्ट्रैटेजी है, वो एक्चुअली इंक्लूसिव भी हो नेचर में। लेकिन प्लान्स तभी आप ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट कर पाएंगे तब आपके पास उन प्लान्स को एग्जीक्यूट करने के लिए रिसोर्सेज होंगे। बहुत अच्छी अच्छी प्लान्स बना लूं, बड़ी बड़ी बुक्स लिख दूं, सबमिट कर दूं, लेकिन अगर मेरे पास फंडिंग नहीं है, और सिर्फ फंडिंग ही नहीं, रिसोर्स आपको हो सकता है फंड्स के रूप में चाहिए, रिसोर्स हो सकता है ह्यूमन कैपिटल के रूप में चाहिए, रिसोर्स हो सकता है टेक्नोलॉजी के रूप में चाहिए, रिसोर्स हो सकता है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के साथ किस तरीके से आपका कनेक्शन रहेगा, या वर्ल्ड ट्रेड में आपका कंट्रीब्यूशन है, वो भी आपके रिसोर्स बेस का एक इंपॉर्टेंट पार्ट हो सकता है। तो जो सेकंड पार्ट है आज के लेक्चर का, Resource Mobilization पर, कि आपने जब प्लान्स बना लिए, आपने Inclusive Growth का कॉन्सेप्ट इंसर्ट कर दिया, लेकिन इन सब चीजों को ग्राउंड लेवल पे आप कैसे एग्जीक्यूट इंश्योर करेंगे, वो आप तभी कर पाएंगे तब आपके पास सफिशिएंट रिसोर्सेज अवेलेबल हों। तो ये पार्ट डेडिकेटेड रहेगा Resource Mobilization पे। अगर ब्रॉडली हम देखें तो क्या लगता है क्या होता होगा Resource Mobilization? Resource Mobilization का मतलब है कि किस तरीके से आप रिसोर्सेज को रेज करते हैं, और जब रिसोर्सेज आपने रेज कर लिए तो उन रिसोर्सेज को, चाहे वो फिजिकल रिसोर्सेज हो चाहे वो ह्यूमन रिसोर्सेज हो, उनको आप किस तरीके से डायरेक्ट करते हैं अपनी इकोनॉमी में, ताकि आपके जो भी डिजायर्ड सोशियो इकोनॉमिक ऑब्जेक्टिव्स हो उनको आप इफेक्टिवली एफिशिएंटली अचीव कर सकें। इसका मतलब मान लीजिए आपने सोचा कि मुझे अपनी इरिगेशन को बेटर करना है, या इस साल मुझे मान लीजिए पचास परसेंट से भी हमारा लेस इरिगेटेड एरिया है उसको बढ़ा के मुझे सत्तर परसेंट करना है। अब सत्तर परसेंट करने के लिए आपको कितना फंड चाहिए होगा, किस तरह की साइंटिफिक कम्युनिटी चाहिए होगी, इंस्टीट्यूशंस क्या रोल प्ले करेंगे, हमारी एग्रीरियन कम्युनिटी क्या रोल प्ले करेगी, मंडी क्या रोल प्ले करेगी, ये सारे हमारे Resource Mobilization थॉट प्रोसेस का पार्ट होगा। सिमिलरली मान लीजिए एजुकेशन, मान लीजिए हमें लगता है कि यूपी की मान लीजिए लिटरेसी लेवल पचहत्तर परसेंट से कम है और कोशिश है कि अगले पांच साल में इसको बढ़ा के पचासी परसेंट प्लस कर दिया जाए, तो आप पूरा रिसोर्स मैपिंग करना शुरू कर देंगे कि कितने मुझे स्कूल्स खोलने पड़ेंगे, कितने मुझे टीचर्स की जरूरत होगी, कितना मुझे मिड डे मील्स की में इन्वेस्ट करना होगा, कितना इंफ्रास्ट्रक्चर मुझे चाहिए होगा, कितने मुझे टीचर्स चाहिए होंगे, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। और जब वो Resource Mobilization, फिर आप सोचेंगे कहां से आएगा, कितना स्टेट देगा, कितना सेंटर देगा, हो सकता है बाहर से बोरो करना पड़े, हो सकता है इंटरनल मार्केट से बोरो करना पड़े। ये सारी चीजें बेसिकली मिलके कहती हैं Resource Mobilization. इसका मतलब ऐसी इकोनॉमिक पॉलिसीज जो कि गवर्नमेंट बेसिकली एक्टिवेट करेगी टाइम टू टाइम, डिपेंड कि किस टाइप का प्रोजेक्ट, किस टाइप का प्रोग्राम हम इंप्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं, और इन सारी Resource Mobilization की जो थॉट प्रोसेस है इवेंचुअली ये ट्रांसलेट होती है हमारी फिस्कल पॉलिसीज में। और फिस्कल पॉलिसीज सिर्फ सेंटर ही नहीं, लेकिन सेंटर के साथ साथ स्टेट्स की जो फिस्कल पॉलिसी होती है, हम सारे सेक्टर्स का Resource Mobilization प्लान पहले बनाते हैं, समझ लेते हैं कि फिस्कली हमें रिसोर्सेज कितने चाहिए, उसके बाद सेंटर अपना प्लान करता है, स्टेट्स अपना प्लान करते हैं, कुछ प्लान्स दोनों मिलके साथ में बनाते हैं, फिर रिसोर्सेज को मैप आउट किया जाता है, Resource Mobilization प्लान बनता है, फिर अलग अलग सेक्टर्स में उन एरियाज में उन रिसोर्सेज को डाइवर्ट किया जाता है, ताकि जो भी आपका ऑब्जेक्टिव हो, चाहे हेल्थ सेक्टर का ऑब्जेक्टिव हो, एजुकेशन का ऑब्जेक्टिव हो, इंफ्रास्ट्रक्चर का ऑब्जेक्टिव हो, या फिर आपका टूरिज्म का मान लीजिए ऑब्जेक्टिव हो, इन सभी को आप इफेक्टिवली अचीव कर सकें।
Indian Economy की अगर आप बात देख लें तो एक्चुअली जो भी हमारा डिजायर्ड ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है उसको अचीव करने के लिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसके साथ साथ Resource Mobilization के और भी तीन इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स हैं। एक एक स्टेक होल्डर के बारे में बात करते हैं डिटेल में कि किस तरीके से उन स्टेक होल्डर्स को अलग अलग चीजों के लिए रिसोर्सेज चाहिए और कैसे वो Resource Mobilization को बेसिकली इफेक्ट दिया जाता है। अच्छा, कौन से ये चार इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स होंगे? जस्ट सोच के देखिए, close your eyes, take a deep breath, just imagine yourself as an administrator कि ये चार इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स होंगे जिनको फंड्स की, रिसोर्सेज की जरूरत पड़ती होगी। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कि हम इसके बारे में डिस्कशन करें कि वो चार कौन की स्टेक होल्डर्स हैं। NITI Ayog से पहले वो ऐसा कौन सा इंस्टीट्यूशन था जो एक्चुअली यूनिकली पोजीशन था, प्लस उस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दी गई थी कि आपका काम है कि आप रिसोर्सेज को मैप करेंगे और आप रिसोर्सेज को मोबिलाइज करेंगे towards different plan development activities of the country. Planning Commission. NITI Ayog से पहले Planning Commission की सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि किस तरीके से मोबिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज अलग अलग different planning areas and development areas हैं कंट्री के, उसको कैसे अवेलेबल करवाए जाएं। अब ये जो चार स्टेक होल्डर्स हैं कौन कौन से होंगे? पहला government of India, central government of course. दूसरा, जब सेंट्रल गवर्नमेंट की बात कर ली तो ऑब्वियसली नेक्स्ट लेयर क्या है? State governments. उसके बाद private sector and then finally general public. अब जो Planning Commission रही, इन्होंने नाइनटीन फिफ्टी वन में जब से इंसेप्शन हुआ और टू थाउजेंड फोर्टीन फिफ्टीन में जब डिसोल्यूशन हुआ, NITI Ayog आया, तब तक Planning Commission का एक इंपॉर्टेंट एजेंडा और फंक्शन यह भी रहा कि किस तरीके से जो भी फंड रिक्वायरमेंट्स हैं, चाहे वो सेंटर के हों, स्टेट गवर्नमेंट्स के हों, उनको इंश्योर कर सके। प्रैक्टिकली स्पीकिंग Planning Commission ही जितने भी फंड्स हैं प्लान टारगेट्स के लिए पूरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज उनको मैप करके मोबिलाइज करने का काम करता रहा। ये जो प्लान टारगेट्स हैं ये बेसिकली सेट कौन करता होगा? Government of India, central government, लेकिन किस एजेंसी के through? Of course planning commission. इतना पिवोटल की सेंट्रल रोल रहा Planning Commission का दोस्तों, चाहे वो प्लान्स फॉर्मुलेशन हो, चाहे वो Resource Mobilization हो, चाहे वो टेक्नोलॉजी इंसेप्शन हो, चाहे एडवाइजरी कैपेसिटी हो, Planning Commission ऑलमोस्ट हर इकोनॉमिक स्फीयर या प्लानिंग का जो भी सेक्टर्स या पार्ट रहे होंगे उसमें बहुत पिवोटल रोल प्ले करता रहा। ये जो प्लान टारगेट्स हैं ये स्टेट्स के लिए भी सेट किए जाते रहे, लेकिन in consultation with the planning commission, ताकि एक यूनिफॉर्मिटी मिल सके। और इसलिए कई लोगों का यह भी कहना है कि क्योंकि हर चीज में Planning Commission का इन्वॉल्वमेंट रहा तो पूरी प्लानिंग प्रोसेस बहुत ज्यादा सेंट्रलाइज होती चली गई।
इफेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटीज कि आप रिसोर्सेज मोबिलाइज करें, अल्टीमेटली किसकी होगी? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की। उसके साथ साथ जो अलग अलग डिपार्टमेंट्स हैं या अलग अलग मिनिस्ट्रीज हैं उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, लेकिन ये रूट किसके थ्रू होगा? Planning Commission के थ्रू। मतलब हो सकता है Planning Commission कहे कि इस बार या इस फाइव ईयर प्लान या इस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर में एजुकेशन सेक्टर के जो हमारे टारगेट्स हैं उनको अचीव करने के लिए हमें ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ की जरूरत है। अब Planning Commission खुद तो ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ फंड नहीं कर सकती, वो ये बेसिकली एडवाइस करेगी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ये डिमांड भेजेगी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस फिर वर्क करेगी जो भी रेलेवेंट डिपार्टमेंट से, मान लीजिए ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट डिपार्टमेंट या मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन जो भी रीनेम किया जा चुका है वो डिपार्टमेंट है, उसके साथ मिलके उस Resource Mobilization को इंश्योर करेगी। सिमिलरली हेल्थ सेक्टर में Ministry of Finance plus Ministry of Health and Family Welfare. Similarly agriculture, Ministry of Finance plus Ministry of Agriculture. Similarly infrastructure, Ministry of Finance plus Ministry of Road Transport, Ministry of Shipping, etcetera etcetera etcetera. तो इस तरीके से Resource Mobilization की प्रोसेस हमेशा चलती रही। चलिए आज समझते हैं एक एक स्टेक होल्डर, चारों हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हो, चाहे स्टेट गवर्नमेंट्स हो, उसके साथ प्राइवेट सेक्टर हो या फिर जनरल पब्लिक हो, इनको किस टाइप के रिसोर्सेज की क्यों जरूरत पड़ती होगी और कैसे रिसोर्सेज ये मोबिलाइज होते रहे होंगे। सबसे पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या सेंट्रल गवर्नमेंट। तो अगर हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की बात कर लें तो इसकी जो फंड्स की जरूरत है उसको दो ब्रॉड कैटेगरीज में आप कैटेगराइज कर सकते हैं। भाई सेंट्रल गवर्नमेंट को या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को किस किस चीज के लिए फंड्स की जरूरत पड़ेगी? एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर जो टारगेट्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए जो फंड्स की जरूरत है, चाहे वो पावर सेक्टर हो, ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर हो, कम्युनिकेशन सेक्टर हो, उसके साथ टेक्नोलॉजी पार्क्स हो, अर्बन इंफ्रास्ट्रक्चर हो, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट टारगेट्स होंगे सेंट्रल गवर्नमेंट के, वो होंगे हमारे social sector, infrastructure targets, social sector targets. और सोशल सेक्टर में हमारे एजुकेशन हो, हेल्थ हो, सोशल सिक्योरिटी हो या ह्यूमन डेवलपमेंट रिलेटेड टारगेट्स दो हज़ार दस ग्यारह से जैसा कहा जाने लगा, उसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को रिसोर्सेज की, फंड्स की जरूरत पड़ती होगी। और ये फंड्स मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस कैसे अवेलेबल करवाते होंगे, कैसे मोबिलाइज करवाते होंगे? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ये government of India, central government को जितनी भी फंडिंग की रिक्वायरमेंट है, रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है, वो जो प्लान फाइनेंस टू जो डिवीजन है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का, उसके थ्रू ये सारे फंड्स मोबिलाइज होते रहे हैं। तो पहला स्टेक होल्डर डिस्कस हो गया कि सेंट्रल गवर्नमेंट को चाहे अपने इंफ्रास्ट्रक्चर टारगेट्स हो, सोशल सेक्टर टारगेट्स हो, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस किस तरीके से फंड्स अवेलेबल करवाते हैं।
दूसरा important stake holder state governments. तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अलावा जो स्टेट्स हैं उनको भी अपने डेवलपमेंट रिक्वायरमेंट्स हैं जो कि बहुत सिमिलर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट्स को भी इंफ्रास्ट्रक्चर टारगेट्स हो चाहे सोशल सेक्टर टारगेट्स हो, इन सब के लिए फंड्स की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। तो ये फंड्स तीन इंपॉर्टेंट सोर्सेज से स्टेट के लिए मोबिलाइज होते रहे हैं। पहला, जो स्टेट्स के खुद के बेसिकली इनकम सोर्सेज हैं या एक्चुअली मार्केट से स्टेट्स जो खुद बोरो कर सकती हैं, और किसकी रिकमेंडेशन रही जिसके बाद स्टेट्स को अलाउ किया गया कि मार्केट से आप बिना सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन के आप खुद बोरो कर सकते हैं। ये थर्टींथ फाइनेंस कमीशन की जो रिकमेंडेशन रही उसके बाद अलाउ किया गया कि आपका जो प्लान एक्सपेंडिचर है उसके पच्चीस परसेंट तक आप चाहें तो मार्केट से डायरेक्टली बोरो कर सकते हैं बिना सेंट्रल गवर्नमेंट या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की परमिशन के, अगर आप जो फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी एक्ट है उसमें जो लिमिट्स दी हुई है फिस्कल डेफिसिट्स और बाकी जो टर्म्स एंड कंडीशंस है उसको फुलफिल करते हैं। तो अगर आप उन टर्म्स एंड कंडीशंस को फुलफिल नहीं करते हैं, वायलेट करते हैं, तो आपको बोरो करने के लिए पहले सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन लेनी होगी, क्योंकि ज्यादातर बोरोइंग्स में सेंट्रल गवर्नमेंट एक गारंटर की तरह एक्ट करता है। और अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन नहीं लेंगे, कल को जब आपको वो बोरोइंग्स या लोन वो चुकाना पड़ेगा या आप नहीं चुका चुका पाने की कंडीशन में है, तो फिर सेंट्रल गवर्नमेंट बेसिकली आपकी गारंटी नहीं ले पाएगा। तो पहला, अपने खुद के सोर्सेस और market borrowing. Thirteen finance commission के बाद अपने प्लान एक्सपेंडिचर का पच्चीस परसेंट तक आप खुद बोरो कर सकते हैं मार्केट से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की परमिशन के बिना, as long as you are compliant with fiscal responsibility act. दूसरा स्टेट गवर्नमेंट का सोर्स हो सकता है कि बहुत सारे लोन्स जो मिलते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से भी लोन ज्यादातर जो Planning Commission थी उसकी एडवाइस पर ही दिए जाते थे, जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और इन जो लोन्स दिए जाते थे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, किसको, स्टेट गवर्नमेंट्स को, इसको बेसिकली किया जाता है प्लान फाइनेंस वन जो डिवीजन है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस उसके थ्रू। और जो तीसरा इंपॉर्टेंट सोर्स है स्टेट्स का वो है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स हैं या सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं या एडिशनल सेंट्रल एलोकेशंस हैं, उसके अलावा जो अलग से एलोकेशंस होते हैं स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स को, उनको जो दिया जाता है वो भी स्टेट गवर्नमेंट्स का एक इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ रिसोर्सेज है या बेसिकली फंडिंग है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बारे में डिस्कशन हो गया और सिमिलर नीड्स के लिए स्टेट गवर्नमेंट्स के बारे में डिस्कशन हो गया, किस तरीके से तीन कौन से सोर्सेज हैं। अब जो अगला इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर है कि किसको रिसोर्सेज की जरूरत होगी पूरी इकोनॉमी में या इकोनॉमिक एक्टिविटीज में, तो वो है हमारा प्राइवेट सेक्टर।
मतलब गवर्नमेंट के अलावा, गवर्नमेंट मतलब central government plus state government दोनों इंक्लूड हो गई, तो गवर्नमेंट को अगर आप हटा दें तो एक लार्ज फंड हमें चाहिए होगा हमारे प्राइवेट सेक्टर के लिए, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर चाहे वो शॉर्ट टर्म कैपिटल हो जिसको वर्किंग कैपिटल कहा जाता है, रोजमर्रा मान लीजिए रॉ मटेरियल खरीदना है, किसी को वेजेस देने एटसेट्रा एटसेट्रा, तो शॉर्ट टर्म कैपिटल के लिए भी बहुत सारे फंड्स प्राइवेट सेक्टर को चाहिए। साथ ही साथ लॉन्ग टर्म जिसको कैपिटल मार्केट रिक्वायरमेंट्स कहा जाता है, मान लीजिए आपको फैक्ट्री लगानी है, उसके लिए हो सकता है एक लार्ज सम आपको चाहिए हो, या मान लीजिए हमारी टाटा इंडस्ट्रीज को, महिंद्राज को इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की कोई फैक्ट्री स्टैब्लिश करनी है, तो उसको हम कहेंगे कैपिटल बेसिकली रिक्वायरमेंट। तो गवर्नमेंट के अलावा प्राइवेट सेक्टर भी एक इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर है when it comes to availability of funds and resources. और ये इंश्योर कौन करेगा कि प्राइवेट सेक्टर को भी फंड्स आसानी से इजीली मिल जाएं? Government of India of course. Government of India को इंश्योर करना पड़ेगा कि जो खुद की फंडिंग रिक्वायरमेंट्स हैं वो तो इंश्योर करे ही करे, स्टेट्स की फंडिंग रिक्वायरमेंट का भी ध्यान रखे। और स्टेट्स के स्टेट्स के अलावा जो हमारा प्राइवेट सेक्टर है उसकी जो लार्ज फंडिंग रिक्वायरमेंट है उसको भी अपने ध्यान में रखे। और इस तरीके का एज ए कंट्री हम फाइनेंशियल सिस्टम डेवलप करें और उसको इस तरीके से मैनेज किया जाए कि गवर्नमेंट के अलावा, जनरल पब्लिक के अलावा जो हमारा प्राइवेट सेक्टर है उसके लिए भी फंड्स अवेलेबल हों, उनको टाइमली मोबिलाइज किया जा सके और उनको ऐसी शर्त, टर्म्स एंड कंडीशंस में मोबिलाइज किया जा सके कि हमारा प्राइवेट सेक्टर कंपिटिटिव रहे। और ये availability of fund for private sector और ज्यादा इंपॉर्टेंट एलिमेंट इसलिए भी हो जाता है कि हमारी इकोनॉमी, जब हमने डिसाइड किया खासतौर से इकोनॉमिक रिफॉर्म्स के बाद कि मिक्स्ड इकोनॉमी होगी, इसका मतलब प्राइवेट सेक्टर एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा along with public sector. Public sector को गवर्नमेंट डायरेक्ट फंड्स अवेलेबल करवा सकती है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर को अगर इकोनॉमिक एक्टिविटीज या फाइनेंशियल सिस्टम ऐसा नहीं होगा जो इजीली फंड अवेलेबल करवा सके, तो हमारा प्राइवेट सेक्टर डेवलप ही नहीं हो पाएगा। जो फाइनेंशियल सिस्टम हो इसको इस तरीके से स्ट्रक्चर किया जाए कि जो फंड्स हैं, रिसोर्सेज हैं, उनको चैनलाइज हम कर सके गवर्नमेंट के साथ साथ हमारे प्राइवेट सेक्टर की तरफ। और एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट, टर्मिनोलॉजी आपने कई बार नाम सुना होगा, क्राउडिंग आउट। क्राउडिंग आउट का मतलब है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारी पॉलिसीज ऐसी बन जाएं कि हमारे सारे funds central government, state government की तरफ ही डाइवर्ट हो जाएं और हमारा फाइनेंशियल सिस्टम उन फंड्स को क्राउड आउट कर दे, मतलब प्राइवेट सेक्टर के लिए वो फंड्स छोड़े ही ना, सारे फंड्स पहले से ही क्राउड आउट या बाकी भीड़ उस फंड्स को ले जा चुकी है और प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ भी ना बचे। इसका मतलब हमें चाहे हमारे जितने भी फाइनेंशियल सिस्टम के इंस्ट्रूमेंट्स हैं, चाहे वो फाइनेंशियल रिफॉर्म्स हों, चाहे वो टैक्स स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स हो, चाहे फिस्कल पॉलिसीज हो, सेंटर और स्टेट्स, इस तरीके से हमको डिवाइस करनी पड़ेंगी कि क्राउडिंग आउट ना हो पाए और गवर्नमेंट के साथ साथ सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट के साथ साथ प्राइवेट सेक्टर को भी फंड्स अवेलेबल किए जा सकें। तो ये हो गया हमारा तीसरा important stakeholder when it comes to कि रिसोर्स किसको जरूरत है और कहां कहां से रिसोर्सेज आ सकते हैं। जो चौथा और लास्ट और बहुत इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर है when it comes to resource mobilization, वो है जनरल पब्लिक, आप और हमारे जैसे लोग। इसका मतलब गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर के अलावा जो कॉमन लोग हैं, जनरल पब्लिक है, आम जनता है, किसी भी इकोनॉमी में उसको लार्ज फंडिंग की जरूरत है अपनी स्पेंडिंग के लिए, क्योंकि हो सकता है उसको रोजमर्रा की चीजों के लिए, कोई प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने के लिए, कार खरीदने के लिए, अपनी एजुकेशन में इन्वेस्ट करने के लिए, अपनी फैमिली में इन्वेस्ट करने के लिए पैसा चाहिए, फंड्स चाहिए। तो उसको स्पेंडिंग के लिए और इन्वेस्टमेंट के लिए, दोनों ही चीजों के लिए रिसोर्सेज की, फंड्स की जरूरत है। तो जैसा हमने प्राइवेट सेक्टर के बारे में डिस्कस किया कि अल्टीमेटली गवर्नमेंट को इस तरह की पॉलिसीज बनानी होंगी, इस तरह का फाइनेंशियल सिस्टम हो, इस तरह की फिस्कल पॉलिसी हो कि जो हमारी जनरल पब्लिक है या कॉमन पीपल हैं उनके पास भी सफिशिएंट फंड्स अवेलेबल हों, चाहे वो उनके पर्सनल स्पेंडिंग के लिए हो, चाहे इन्वेस्टमेंट पर्पसेस के लिए हो। क्योंकि जो कॉमन लोग हैं, जैसे आप मान लीजिए पचास हजार रुपए महीना कमा रहे हैं, उसमें से टेन थाउजेंड रुपीज आप सेविंग्स कर रहे हैं, हो सकता है बैंक्स में करें, हो सकता है पोस्ट ऑफिस में करें, हो सकता है एन एस सीज में करें, हो सकता है आप बेसिकली लगाएं कैपिटल मार्केट में, या हो सकता है पी पी एफ अकाउंट्स में लगाएं। तो ये जो सेविंग्स हैं जनरल पब्लिक की, इनको गवर्नमेंट यूज करती है इन्वेस्टमेंट के रूप में। इनको बैंक्स बेसिकली अलग अलग कंपनीज को लोन्स के रूप में देते हैं ताकि वो कंपनीज उस फंड से, रिसोर्सेज से अपनी कैपिटल को कंप्लीट कर सकें और वापस जब बैंक्स को देंगे वो इंटरेस्ट के साथ, उस इंटरेस्ट को फिर बैंक्स आपको भी कुछ हद तक रिटर्न करने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ जो हमारे प्राइम प्राइमरी और सेकेंडरी सिक्योरिटी मार्केट्स हैं उसमें भी अगर आपको इन्वेस्ट करना है, चाहे वो शेयर्स हो, बॉन्ड्स हो, म्यूचुअल फंड्स हो, पेंशन फंड्स हो, इंश्योरेंस हो, इसके लिए भी जनरल पब्लिक को फंड्स और रिसोर्स की जरूरत पड़ेगी ही। और अगर आप सोचें, कोई भी गवर्नमेंट है या कोई भी प्राइवेट सेक्टर है, अल्टीमेटली कोई भी गुड्स या सर्विसेज किसके लिए क्रिएट कर रहे हैं? जनरल पब्लिक के लिए, कॉमन पीपल के लिए, आम जनता के लिए। अगर आम जनता की जेब में रिसोर्सेज नहीं होंगे, फंड्स नहीं होंगे, तो फिर इकोनॉमी में डिमांड कहां से आएगी? मान लीजिए दस आपने कार की फैक्ट्रीज लगा दी, लेकिन अगर कार खरीदने वाले नहीं है, इकोनॉमी में डिमांड नहीं है, तो ऑटोमेटिकली पूरा इकोनॉमिक मॉडल आपका क्रम्बल हो जाएगा, डिवस्टेट हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो इस वजह से गवर्नमेंट के पास दो इंपॉर्टेंट टारगेट्स हैं, ट्विन टारगेट्स हैं। पहला कि आपको प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट करना है ताकि सप्लाई साइड में कोई दिक्कत ना हो कि अगर लोग दस हजार कार खरीदना चाहते हैं तो इकोनॉमिक रेट पे अच्छी क्वालिटी की उनको टेन थाउजेंड व्हीकल्स अवेलेबल हो जाएं। लेकिन साथ ही साथ उनको जो जनरल पब्लिक है, कॉमन पब्लिक है, उनको भी फंड्स अवेलेबल करवाने होंगे ताकि उतनी डिमांड भी तो इकोनॉमी में रहे। अगर टेन थाउजेंड कार्स मान लीजिए प्रोड्यूस भी कर दिया आपकी इंडस्ट्रीज ने, लेकिन अगर उसकी डिमांड नहीं है तो मिसमैच हो जाएगा। और जैसा हमने शुरुआती लेक्चर में डिस्कस किया कि अल्टीमेटली जो एग्रीगेट वैल्यू है, चाहे जी डी पी देख लें, जी वी ए देख लें, वो तो डिमांड साइड से आप कैलकुलेट कर सकते हैं, सप्लाई साइड से कैलकुलेट कर सकते हैं, दोनों मैच होंगी, एक दूसरे को काउंटर बैलेंस करेंगी, तभी एक्चुअली सस्टेनेबल सिचुएशन होगी। इसका मतलब गवर्नमेंट को अलग अलग मीन्स मेथड्स यूटिलाइज करने होंगे कि किस तरीके से हम अपने रिसोर्सेज को आइडेंटिफाई करें, रिक्वायरमेंट को आइडेंटिफाई करें और उसके साथ साथ कैसे हम अलग अलग एरियाज में उनको डाइवर्ट करें। वो हो सकता है गवर्नमेंट पर्पसेस के लिए, वो हो सकता है सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए, स्टेट गवर्नमेंट के लिए, या फिर प्राइवेट सेक्टर के लिए, या फिर जनरल पब्लिक के लिए। तो पहला हमारा हो गया पार्ट कि वो चार कौन से इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर्स हैं Resource Mobilization में, जिससे जितने हमारे प्लान्स हमने बनाए हैं उनको एक्चुअली ग्राउंड लेवल पे एग्जीक्यूट इंप्लीमेंट किया जा सके। अब किस तरीके से आप इन रिसोर्सेज को इन चारों स्टेक होल्डर्स के लिए एक्चुअली मोबिलाइज करेंगे, उसको कहा जाता है इन्वेस्टमेंट मॉडल्स। कि इंडिया ने किस तरीके से टाइम के साथ अलग अलग इन्वेस्टमेंट मॉडल्स के थ्रू ये जो फंडिंग या Resource Mobilization की जरूरत पड़ी, इसको टैकल किया, इसको कैटर किया। ये हमें ले जाता है आज के हमारे लेक्चर के टॉपिक नंबर थ्री, जो बेस्ड है अलग अलग डिफरेंट डिफरेंट इन्वेस्टमेंट मॉडल्स जो एक्चुअली इंडिया या Indian Economy ने अडॉप्ट किए राइट फ्रॉम इंडिपेंडेंस, ताकि अलग अलग जो रिक्वायरमेंट्स हो, चाहे वो गवर्नमेंट्स की रिक्वायरमेंट हो, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर की रिक्वायरमेंट हो, चाहे वो जनरल पब्लिक की रिक्वायरमेंट हो, इन सभी को पूरा किया जा सके दोस्तों। अच्छा, इससे पहले कि हम अलग अलग इन्वेस्टमेंट मॉडल्स के बारे में बात करें, इन्वेस्टमेंट से आप क्या समझते हैं? What do you mean by investment? सोचो।
Investment actually is a process of putting money in productive activities to earn income. मतलब इन्वेस्टमेंट से जो आपके पास फंड्स हैं, रिसोर्सेज हैं या मनी है, उसको आप ऐसी एक्टिविटीज में डालेंगे, हो सकता है एग्रीकल्चर में हो, हो सकता है इंडस्ट्रीज में हो, हो सकता है लॉजिस्टिक्स में हो, रोड ट्रांसपोर्टेशन में हो, जिससे आप और ज्यादा इनकम अर्न कर पाए। और ये आप दो तरीके से कर सकते हैं, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जिसको आप जो हमारे प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी सेक्टर है उसमें लगा सकते हैं, या इनडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो आप फाइनेंशियल सिक्योरिटीज हैं, शेयर्स हैं, डिबेंचर्स हैं, बॉन्ड्स हैं, म्यूचुअल फंड्स एटसेट्रा, इसमें लगा सकते हैं। इन सभी के बारे में सब्सिक्वेंट चैप्टर चैप्टर्स में हम बहुत डिटेल में आपके साथ डिस्कशन करेंगे दोस्तों। इसका मतलब अगर हम इंडिया की बात करें तो इन्वेस्टमेंट मॉडल्स का मतलब है कि ऐसे टूल्स, ऐसे मेथड्स, ऐसी स्ट्रैटेजीज जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ साथ स्टेट गवर्नमेंट ने भी अडॉप्ट की, किस तरीके से जो हमारी फंडिंग रिक्वायरमेंट है, रिसोर्सेज रिक्वायरमेंट है, हमारे अलग अलग गोल्स, ताकि हम एक इफेक्टिव प्लान डेवलपमेंट अचीव कर सकें, उसकी तरफ डाइवर्ट कर सकें, इसको कहा जा सकता है इन्वेस्टमेंट मॉडल्स। अच्छा, इंडिया में कब इन्वेस्टमेंट या इन्वेस्टमेंट मॉडल्स की शुरुआत हुई होगी? चलिए let me rephrase the question कि जो प्लानिंग प्रोसेस है वो इंडिया में कब स्टार्ट हुई? ऑफ कोर्स पहला जो हमारा फाइव ईयर प्लान जब रोल आउट किया गया nineteen fifty one to nineteen fifty six. So planning process की जब स्टार्ट हुई नाइनटीन फिफ्टी वन में, उसके साथ अगर आप प्लानिंग करेंगे, आपने टारगेट्स रखे हैं कि इंडस्ट्रीज को इतना बढ़ाना है, एजुकेशन को इतना बढ़ाना है, हेल्थ को इतना बढ़ाना है, सोशल सेक्टर को इतना बढ़ाना है, तो उस प्लानिंग के लिए या उस प्लान के लिए आपको रिसोर्सेज भी जरूरत पड़ेगी। और जब रिसोर्सेज आपने मैप आउट कर ली कि मान लीजिए ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ की जरूरत है, तब ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ आएंगे कहां से? ये हो गया इन्वेस्टमेंट मॉडल। तो नाइनटीन फिफ्टी वन से हमारी प्लानिंग प्रोसेस शुरू हुई, first five year plan roll out हुआ, उसके साथ साथ उसको ही मैच करने के लिए इन्वेस्टमेंट मॉडल्स की भी शुरुआत हुई। इन्वेस्टमेंट मॉडल्स को एक्चुअली आप एवोल्यूशनरी प्रोसेस कह सकते हैं कि हमने एक इन्वेस्टमेंट मॉडल ट्राई किया, उसका फीडबैक हमने देखा, हमें लगा इसमें ये कमियां थी, ये अच्छी चीज थी, उसको फिर हमने फाइन ट्यून किया, हम डिफरेंट इन्वेस्टमेंट मॉडल पे मूव कर गए। इस तरीके से चीजें आगे चलती रही दोस्तों। तो अगर इन्वेस्टमेंट मॉडल्स की बात करें तो जिस तरीके से हमारे फाइव ईयर प्लान्स ने अलग अलग फेजेस में अलग अलग objectives, aim, structure, theory, philosophy को अडॉप्ट किया, उसी तरीके से इन्वेस्टमेंट मॉडल्स को भी अलग अलग फेजेस में हम कैटेगराइज कर सकते हैं। एक एक फेज की डिटेल में आपके साथ आप डिस्कशन हो जाए। पहला फेज हम बेसिकली कैटेगराइज कर सकते हैं शुरुआत से, शुरुआत मतलब नाइनटीन फिफ्टी वन से नाइनटीन सिक्सटी नाइन तक, और ये जो पीरियड रहा रफली एटीन इयर्स का, इक्यावन से सिक्सटी नाइन का, इसको कहा जाता है स्टेट लेड डेवलपमेंट। इसका मतलब जो भी डेवलपमेंट एक्टिविटीज थी ये ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट जो स्टेट था, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट हो, इनके थ्रू ही उसको रन किया गया। और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जितने भी टूल्स थे, इंस्ट्रूमेंट्स थे, चाहे वो इंटरनल हो एक्सटर्नल हो, वो सारे डिप्लॉय किए कि किस तरीके से हम रिसोर्सेज को मोबिलाइज कर सकें। और फोकस रहा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कि इन सारे रिसोर्सेज से या इस इन्वेस्टमेंट मॉडल से जो भी फंड्स रिसोर्सेज आ रहे हैं उसको हम प्राइमरीली किस पे फोकस करेंगे, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के साथ साथ सोशल सेक्टर पर भी। और जो फेमस महालनोबिस प्लान था वो भी इस फर्स्ट फेज नाइनटीन फिफ्टी वन से सिक्सटी नाइन के दौरान ही इंप्लीमेंट एग्जीक्यूट किया गया। और यही वो फर्स्ट फेज रहा इन्वेस्टमेंट मॉडल्स का इक्यावन से सिक्सटी नाइन, जब हमारे अभी तक के इनफैक्ट मैं कहूंगा जो फाइनेंशियल सिस्टम्स हैं, टैक्स सिस्टम्स हैं, फिस्कल पॉलिसीज हैं, रेगुलेशंस हैं, लाइसेंसिंग रिजीम है, ये सारी चीजें इसी पीरियड के दौरान उभर कर सामने आई। और उन सभी का यही पर्पस था कि किस तरीके से पूरा जो फिस्कल सिस्टम है, फाइनेंशियल सिस्टम है, इवॉल्व हो, ताकि ज्यादा से ज्यादा रिसोर्सेज, ज्यादा से ज्यादा फंड्स जो गवर्नमेंट है उसको मिल सकें, ताकि गवर्नमेंट अपनी जो फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, जो पर्टिकुलरली हमने अपने फाइव ईयर प्लान में लेआउट की हैं, उनको हम अचीव कर सकें। कितने सक्सेसफुल हम रहे होंगे हमारे इस first phase of the investment model of nineteen fifty one to nineteen sixty nine? कुछ हद तक हम सक्सेसफुल रहे, लेकिन कई मिसमैचेस भी, कई गैप्स भी, कई डाउनसाइड्स भी हमको देखने को मिली। हमेशा हमको ये एक बहुत कॉमन थीम दिखाई दी हमारे फर्स्ट इन्वेस्टमेंट फेज में इक्यावन से उनसठ में कि एक गैप बना रहा कि जितनी हमें फंड्स की रिक्वायरमेंट थी उसके मुकाबले उतने फंड्स हम इस पीरियड में मोबिलाइज नहीं कर पाए। तो एक डेफिसिट, एक कमी, एक गैप Resource Mobilization या फंड मोबिलाइजेशन में बना रहा। जो भी इन्वेस्टमेंट टारगेट्स रहे गवर्नमेंट के, कई बार अलग अलग चीजों की वजह से, चाहे वो वॉर हो हमारा चाइना के साथ, चाहे हमारे वॉर्स हो पाकिस्तान के साथ, उनकी वजह से हमारे फंड्स को डाइवर्ट करना पड़ा और जिन सेक्टर्स के लिए वो टारगेटेड फंड्स थे उन सेक्टर्स में वो फंड्स इन्वेस्ट नहीं हो पाए। लेकिन क्या पिक्चर पूरी तरह ब्लीक रही? ऐसा नहीं है। हमने स्क्रैच से शुरुआत की इंडिपेंडेंस के बाद, एक न्यूली इंडिपेंडेंट कंट्री, एक न्यू बॉर्न बेबी, सबके अपने अपने आइडियाज थे। हाइंडसाइट में आज की तारीख में बैठ के आप अच्छा भी सोच सकते हैं, पूरी तरह क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं, मतलब पीछे मुड़ के देख कर कमेंट करना लाइफ में बहुत आसान चीज है। लेकिन जब आप एक्चुअली उस पॉइंट ऑफ टाइम पे होते हैं जब आपको डिसीजन लेना है, उस वक्त की जो सर्कमस्टांसेस हैं, उस वक्त की आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है, उस वक्त की आपकी जो थॉट प्रोसेस है, उसको मुझे लगता है आप बेस्ट यूटिलाइज करके उस टाइम फ्रेम में आप बेस्ट डिसीजन लेने की कोशिश करते हैं। बाद में हो सकता है वही डिसीजन बहुत सक्सेसफुल दिखाई दे, यह भी हो सकता है कि वो डिसीजन शायद इतना सक्सेसफुल नहीं दिखाई दी।
तो एक्चुअली हमने डाउनसाइड्स की बात कर ली, लेकिन कुछ इश्यूज होने के बावजूद ओवरऑल अगर आप देखें तो हमारा जो फर्स्ट फेज रहा इक्यावन से उनसठ का ऑफ the investment models, उसमें हमें जो इंडस्ट्रियलाइजेशन हमारे कंट्री में ऑलमोस्ट जीरो था, उसको किक स्टार्ट करने में बहुत मदद मिली। हमने ज्यादातर रिसोर्सेज को मोबिलाइज किया हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर की तरफ, इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्रीज की तरफ, जिनको कोर सेक्टर भी कहा जाता है। कोर सेक्टर में कितनी इंडस्ट्रीज है? शुरुआत में छह थी, फिर दो ऐड होके कितनी होगी total? Eight different industries, cement हो, स्टील हो, एटसेट्रा एटसेट्रा। उसके अलावा जो एजुकेशन है, हेल्थ है, बाकी सोशल सेक्टर्स हैं, उनको भी कुछ फंड्स अवेलेबल हम करवा पाए, शायद इतने नहीं जितनी उम्मीद थी, जितनी जरूरत थी, क्योंकि उस वक्त गवर्नमेंट का जो ज्यादातर फोकस था वो इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ था। पब्लिक सेक्टर्स को कैसे हम सेटअप कर सके, उनको कैसे किक स्टार्ट कर सके, क्योंकि हमने बहुत डिटेल में समझा कि गवर्नमेंट की थॉट प्रोसेस उस वक्त की क्या रही होगी, कि क्यों पब्लिक सेक्टर का आना, गवर्नमेंट सेक्टर का आना, government sector, defence, agriculture, national security, international trade के लिए भी इंडस्ट्रियल सेक्टर को उस वक्त सिर्फ इंडिया ही नहीं बट ग्लोबली एक्सेप्टेड कॉन्सेप्ट समझा गया। और उस वक्त गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक्चुअली इनफैक्ट हमारे first prime minister doctor Nehru ने कहा कि public sector undertakings are the temples of modern India, मतलब मॉडर्न इंडिया के मंदिर हैं हमारे जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स हैं। यह हो गया हमारा पहला फेज, कुछ पॉजिटिव्स कुछ negatives. Second phase from nineteen seventy to nineteen seventy three, सिर्फ तीन साल का पीरियड। और ऐसा क्यों रहा होगा? क्योंकि नाइनटीन सेवेंटी रहा जब पहली बार इंडिया ने इंडस्ट्रियल पॉलिसी को इनेक्ट किया through industrial policy of nineteen seventy. और अब यह पहली बार हुआ नाइनटीन सेवेंटी में कि इंडिया ने प्राइवेट कैपिटल को भी फेवर करना शुरू किया कि हमारी जो ग्रोथ डेवलपमेंट प्लानिंग प्रोसेस है उसमें हम प्राइवेट कैपिटल को भी इंक्लूड करें। अभी तक तो सिर्फ इतना था कि गवर्नमेंट कैपिटल या पब्लिक कैपिटल ही बेसिकली इन्वेस्ट की जाएगी, प्राइवेट कैपिटल के लिए हमने बहुत ज्यादा कोशिश नहीं की। लेकिन नाइनटीन सेवेंटी में इंडस्ट्रियल पॉलिसी के साथ हम लोगों ने इवेंचुअली, चाहे शॉर्ट डोजेस में ही सही, स्मॉल क्वांटिटीज में ही सही, प्राइवेट कैपिटल को प्रमोट करना शुरू किया। और ये नाइनटीन सेवेंटी और सेवेंटी थ्री का फेज ही रहा second phase of investment models, जिसमें जॉइंट सेक्टर का कॉन्सेप्ट आया। और जॉइंट सेक्टर का मतलब है कि एक्चुअली इसमें कॉम्बिनेशन ऑफ पार्टनर्स, जिसमें सेंटर स्टेट के साथ साथ अब फाइनली प्राइवेट सेक्टर भी इंडस्ट्रियल सेक्टर को एंटर कर सकता है। Landmark change, major policy decision of the industrial policy of nineteen seventy, जिसके थ्रू हमें क्या मिला? जॉइंट सेक्टर का कॉन्सेप्ट, जिसमें सेंटर स्टेट गवर्नमेंट्स के साथ साथ अब प्राइवेट सेक्टर भी कोलैबोरेट कर सकते हैं, जॉइंट वेंचर बना सकते हैं, इंडस्ट्रियल सेक्टर में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और इसका पर्पस यही रहा कि एक्चुअली अब शायद हमारा प्राइवेट सेक्टर इवेंचुअली तैयार हो गया है कि जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है जहां पे हैवी इन्वेस्टमेंट की जरूरत है, जेस्टेशन पीरियड बेसिकली लॉन्ग है, टेक्निकल फाइनेंशियल रीजंस भी हो सकते हैं जो सिर्फ पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स की मोनोपोली वहां ना रहे, और एक्चुअली प्राइवेट सेक्टर भी अब इस पूरी प्रोसेस, इस पूरे डेवलपमेंट और ग्रोथ का पार्ट बन जाए, ऐसा नाइनटीन सेवेंटी सेवेंटी थ्री के फेज टू में देखने को मिला। अभी भी हमने सिर्फ बहुत लिमिटेड तरीके से जॉइंट वेंचर्स, जॉइंट सेक्टर्स के थ्रू ही हमारी प्लानिंग या हमारे इकोनॉमी को ओपन अप करना शुरू किया। लेकिन ये पहली बार हुआ जब गवर्नमेंट ने फाइनली प्राइवेट फंडिंग डेवलपमेंट के लिए उसको एक्सेप्ट करना शुरू किया। लेकिन अगर आप देखें तो कुछ हद तक शुरुआत हुई, लेकिन कुछ ऐसी मोनोपोलाइज्ड एरियाज रहे इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज के जो अभी भी इस second phase of investment models seventy seventy three के बीच में भी सिर्फ पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के लिए ही रिजर्व रखे गए, वहां पे प्राइवेट सेक्टर को अभी एंटर नहीं करने दिया गया। ये हो गया हमारा phase two of investment models. Phase three, phase three हुआ हमारा नाइनटीन सेवेंटी फोर से नाइनटीन नाइंटी, मतलब इकोनॉमिक रिफॉर्म से जस्ट बेसिकली पहले तक। और ऐसा क्यों? क्योंकि नाइनटीन सेवेंटी फोर रहा जब हमने बेसिकली इनेक्ट किया FERA, foreign exchange regulation act. तो नाम से आप समझ गए होंगे कि सेवेंटी में इंडस्ट्रियल पॉलिसी से हमने प्राइवेट कैपिटल को एक्सेप्ट करना शुरू किया हमारी डेवलपमेंट प्लानिंग प्रोसेस में। और फेरा जब हमने इनेक्ट किया नाइनटीन सेवेंटी फोर, क्योंकि गवर्नमेंट को लगने लगा कि पब्लिक इन्वेस्टमेंट या पब्लिक रिसोर्सेज सफिशिएंट नहीं है, नाइनटीन सेवेंटी में हमने प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को भी एक्सेप्ट करना शुरू किया। और लगता है तीन साल में गवर्नमेंट को यह भी समझ में आने लगा कि सिर्फ प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट ही सफिशिएंट नहीं है, हमें फॉरेन कैपिटल को भी अट्रैक्ट करना पड़ेगा अपनी जो पूरी प्रोसेस है प्लान्ड डेवलपमेंट की उसमें। लेकिन गवर्नमेंट ने कॉशियस अप्रोच लिया और सेवेंटी फोर और सेवेंटी फोर के फेरा के इनेक्टमेंट से फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अभी कैश के तौर पे अलाउ नहीं किया गया, अभी सिर्फ अलाउ किया गया टेक्नोलॉजी ट्रांसफर रूट। और यह भी कहा गया कि आप टेक्नोलॉजी ट्रांसफर सिर्फ जो टोटल प्रोजेक्ट वैल्यू है किसी भी प्रोजेक्ट की उसके छब्बीस परसेंट तक ही आप कर सकते हैं प्राइवेट बेसिकली सेक्टर में।
मतलब अगर इसको आप फेरा का जो नाइनटीन सेवेंटी फोर का एनेक्टमेंट रहा या फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट का एनेक्टमेंट रहा उसको आप समझें तो फेरा के एनेक्टमेंट से गवर्नमेंट ने फॉरेन करेंसी इंडिया में किस तरीके से आएगी, कैसे इनफ्लो करेगी इंडियन प्राइवेट सेक्टर में, उसको काफी रेगुलेट कर दिया, टाइट कर दिया। अब private sector foreign investment directly नहीं ले सकता जब तक कि वो फेरा के रूल से कंप्लाई ना कर सके। तो गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर को धीरे धीरे समझ में आने लगा कि अगर हम फॉरेन करेंसी को इंडिया में नहीं आने देंगे तो हमारी जो टेक्नोलॉजी को अपग्रेड करने के लिए, प्रोसेसेस को अपग्रेड करने के लिए, state of the art technologies जो बाकी कंट्रीज या वर्ल्ड ओवर यूटिलाइज हो रही हैं उसको हम अपने प्राइवेट सेक्टर अपनी इकोनॉमी में नहीं ला पाएंगे। तो एक ही जो गैप दिखाई देने लगा फेरा के नाइनटीन सेवेंटी फोर के एनेक्टमेंट से, इसको प्लग करने के लिए गवर्नमेंट ने एक स्मार्ट गेम खेला। गवर्नमेंट ने कहा कि हम फेरा तो एनफोर्स करेंगे ही करेंगे, लेकिन टेक्नोलॉजी से हम डिप्राइव्ड ना हो जाएं, वंचित ना हो जाएं, उसके लिए हम basically technology transfer route up to twenty six percent of the total project value as proposed by the private sector को अलाउ करेंगे, ताकि टेक्नोलॉजी आप ले सकें। डायरेक्ट कैश आप बेसिकली नहीं ले सकते, लेकिन टेक्नोलॉजी के रूप में छब्बीस परसेंट वैल्यू तक आप basically foreign investment, foreign capital को अलाउ कर सकते हैं। इसका मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने फाइनली सेवेंटी में पहले प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को अलाउ किया, उसके बाद सेवेंटी फोर में फेरा के एनेक्टमेंट के साथ फॉरेन इन्वेस्टमेंट को भी अपनी डेवलपमेंट प्रोसेस में अलाउ करना शुरू किया। हालांकि चाहे नाइनटीन सेवेंटी का इंडस्ट्रियल पॉलिसी हो जिसके थ्रू प्राइवेट सेक्टर को अलाउ किया, चाहे नाइनटीन सेवेंटी फोर की फॉरेन कैपिटल अलाउ की फेरा के थ्रू, दोनों ही तरीके से जो कैपिटल है या इन्वेस्टमेंट है उसको भी लिमिटेड तरीके से ही अलाउ किया, लेकिन एटलीस्ट शुरुआत तो हुई। जो नाइनटीन सेवेंटी फोर का फॉरेन इन्वेस्टमेंट रहा या सेवेंटी फोर सेवेंटी फोर के फेरा के इनेक्टमेंट या पूरा फेज देख लें आप सेवेंटी फोर नाइंटी का बेसिकली जो सेकंड या third phase of investment models हैं, तो इसमें जो इन्वेस्टमेंट रहा फॉरेन वो डायरेक्ट नहीं रहा जैसा अभी एफ डी आई में अलाउ होता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जिसमें आप डायरेक्टली बेसिकली हमारे मार्केट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, उस वक्त ये अलाउ नहीं हुआ। साथ ही साथ ना ही हम लोगों ने इनडायरेक्ट तरीके से अलाउ किया, सिर्फ किस रूट से, टेक्नोलॉजी ट्रांसफर रूट से। मतलब फॉरेन एंटिटीज अब हमारे इंडस्ट्रियल एरियाज जो कि एक्चुअली इंडियन प्राइवेट सेक्टर के लिए ओपन अप थे, और कौन कौन से वो सेक्टर्स होंगे जो इंडियन प्राइवेट सेक्टर के लिए ओपन अप थे, ये सब हमारे दिए हुए थे जो शेड्यूल बी है या शेड्यूल बी है industrial policy resolution of nineteen fifty six, उसमें उन सेक्टर्स में जिनमें इंडियन प्राइवेट सेक्टर एंटर कर सकते थे उसमें फॉरेन एंटिटीज भी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर रूट के थ्रू इन्वेस्टमेंट कर सकती थी। लेकिन जो मोनोपोलीज या मोनोपोली इंडस्ट्रीज थी जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सिर्फ पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के लिए रिजर्व कर रखी थी, उनको अभी भी ना ही प्राइवेट सेक्टर के लिए और ना ही फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए ओपन अप किया दोस्तों।
बहुत सारे एक्सपर्ट्स का, इकोनॉमिस्ट का, इवन इंडियन पॉलिसी मेकर्स का अब ये व्यू है कि ये जो हमने डिले किया, ये हमने जो रिलक्टेंस दिखाई प्राइवेट कैपिटल को अलाउ करने में या फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अलाउ करने में, ये एक्चुअली एक मिस्ड अपॉर्चुनिटी इंडिया के लिए रही, क्योंकि हमने फॉरेन कैपिटल को अलाउ नहीं किया, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से सिर्फ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को बेसिकली अलाउ किया, तो हमें जो state of the art technologies हैं या उसके साथ साथ जो बेटर वर्क कल्चर है, बेटर प्रोसेसेस हैं, साथ ही साथ जो स्कार्स इन्वेस्टेबल फॉरेन कैपिटल है, वो हमारी इंडस्ट्रीज को, हमारी इकोनॉमी को नहीं मिल पाई। अब आप सोचते होंगे ऐसा क्यों, हमको ऐसा क्यों लगने लगा? क्योंकि हमारे साथ साथ जो कंट्रीज इंडिपेंडेंट हुए, जिनकी इकोनॉमिक जर्नी स्टार्ट हुई, खासतौर से जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज हैं, चाहे वो मलेशिया हो, इंडोनेशिया हो, थाईलैंड हो, साउथ कोरिया हो, उन्होंने नाइनटीन सिक्सटी फाइव सिक्सटी सिक्स में ही अपनी जो इकोनॉमीज हैं उनको फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए, चाहे वो डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो या इनडायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो, उनके लिए अलाउ करना शुरू कर दिया। साथ ही साथ सिक्सटी फाइव सिक्सटी सिक्स में ही अपने इंडस्ट्रियल सेक्टर को भी उन्होंने फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए ओपन अप करना शुरू कर दिया। और ये जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज रही, इन्होंने ये भी कहा कि एक्चुअली हम अपने इंडस्ट्रियल सेक्टर को क्यों क्लोज रखें, हम state of the art technologies हो, बेटर प्रोसेसेस हो, बेटर वर्क कल्चर हो, एंटरप्रेन्योरशिप हो, इसके लिए अपने इंडस्ट्रियल सेक्टर को क्यों ओपन ना करें। और क्योंकि सिक्सटी फाइव सिक्सटी सिक्स से ही इन्होंने अपने इंडस्ट्रियल सेक्टर को डीकंट्रोल कर दिया फॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए, इन्होंने बहुत रैपिड इकोनॉमिक ग्रोथ को विटनेस किया। और एक टाइम पे इन साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज को एशियन टाइगर्स भी कहा जाने लगा, क्योंकि जब फॉरेन इन्वेस्टमेंट आया, इन्वेस्टेबल कैपिटल अवेलेबल हुई, प्राइवेट सेक्टर बूम किया, जॉब्स बेटर हुई, इकोनॉमिक ग्रोथ हुई, उसके साथ साथ ज्यादा फंड्स, रिसोर्सेज गवर्नमेंट के पास अवेलेबल होने लगे, जिनको उन्होंने इकोनॉमिक ग्रोथ को और आगे बढ़ाने में इन्वेस्ट किया, अपने सोशल सेक्टर में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया, और ओवरऑल एक ज्यादा better growth and development scenario हमको देखने को मिला in Asian tigers, South East Asian countries, economies like Malaysia, Indonesia, Thailand and South Korea. जो हमारा पीरियड रहा, खासतौर से नाइनटीन एटी फाइव, उसके बाद चीजें बदलने लगी। बहुत रैपिड चेंजेस, मेजर डायनामिज्म हमारे इकोनॉमी, हमारे पॉलिसी मेकर्स, हमारी अर्थव्यवस्था बेसिकली विटनेस करने लगी। नाइनटीन एटी फाइव के बाद दो कॉन्जिक्यूटिव Planning Commissions उन्होंने सजेस्ट किया कि जो हमारी इकोनॉमी है इसको अब हमें ओपन अप करना पड़ेगा, और चाहे वो इंडियन कैपिटल हो या फॉरेन प्राइवेट कैपिटल हो, उसके लिए हमारे इंडस्ट्रियल एरिया को भी हमें डीकंट्रोल करना पड़ेगा, और उन एरियाज को भी जो कि मोनोपोली इंडस्ट्री समझी जाती हैं, ऐसे सेक्टर्स जो रिजर्व हैं गवर्नमेंट के लिए, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, उनमें भी अब हमें फाइनली नाइनटीन एटी फाइव में दो सबसीक्वेंट, दो लगातार Planning Commission की रिपोर्ट के बाद इस नीड की और ज्यादा क्लियरली जरूरत महसूस होने लगी। दोनों ही Planning Commission रिकमेंडेशंस ने कहा कि एक्चुअली जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है या इवन स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, इनको ऐसे एरिया से अब विड्रॉ कर लेना चाहिए, हट जाना चाहिए जहां पर प्राइवेट सेक्टर अब केपेबल हो गया है, फिट हो गया है, फंक्शन जहां पर कर सके। फॉर एग्जांपल इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर, मान लीजिए आपको रोड्स बनाने हैं, आपको ट्रांसफॉर्मर्स बनाने हैं, आपको जेसीबीज बनानी है, और अगर उसी चीज को मान लो टाटास कर सके, महिंद्रास कर सके, मारुति कर सके, हिटाची कर सके, तो गवर्नमेंट को उस सेक्टर में बेवजह अपने रिसोर्सेज, अपना अटेंशन, अपना फोकस देने की क्या जरूरत है? क्योंकि मोस्ट लाइकली प्राइवेट सेक्टर जहां डिमांड देखेगा गवर्नमेंट सेक्टर से ज्यादा एफिशिएंटली शायद ऑपरेट कर पाएगा। वहीं गवर्नमेंट को नाइनटीन एटी फाइव की इन रिकमेंडेशंस के बाद यह चीज भी महसूस होने लगी कि हमें ऐसे सेक्टर से एग्जिट कर लेंगे जहां पे प्राइवेट सेक्टर अब केपेबल है, फिट टू फंक्शन है, और ऐसे सेक्टर्स पे कॉन्सेंट्रेट करें जहां पे प्राइवेट सेक्टर अभी भी इंटरेस्टेड नहीं है ऑपरेट करने में। जैसे हो सकता है सोशल सेक्टर, हो सकता है एजुकेशन में इंटरेस्टेड ना हो, हो सकता है हेल्थ केयर में इंटरेस्टेड ना हो, हो सकता है पेंशन सेक्टर में, इंश्योरेंस सेक्टर में अभी प्राइवेट सेक्टर इंटरेस्टेड ना हो। इसका मतलब एक नाइनटीन एटी फाइव से हम एक आइडियोलॉजिकल शिफ्ट देखने लगे गवर्नमेंट की पूरी प्लानिंग प्रोसेस की थॉट प्रोसेस में कि एक्चुअली अब गवर्नमेंट के बजाय हमें प्राइवेट सेक्टर को एक एक्टिव या सेंट्रल रोल देना पड़ेगा पूरी इकोनॉमिक डेवलपमेंट की प्रोसेस में। इसका मतलब अब हमें गवर्नमेंट को पीछे खींचना पड़ेगा और प्राइवेट सेक्टर को आगे लाना पड़ेगा। तो ये बात समझ में सबके आने लगी। Planning Commission ने दो बार इस चीज को एम्फेसाइज किया। नाइनटीन एटी फाइव के बाद तो डिमांड और ज्यादा वोकल होने लगी, लेकिन शायद उस वक्त की पॉलिटिकल सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस या पॉलिटिकल will शायद ऐसा कुछ रहा होगा कि सब कुछ समझने के बावजूद भी उस वक्त की जो गवर्नमेंट थी वो पूरी तरह इन रिकमेंडेशंस, इस थॉट प्रोसेस, इस आइडियोलॉजिकल शिफ्ट कि प्राइवेट सेक्टर को एक्टिव और सेंट्रल रोल दिया जाए और पब्लिक सेक्टर गवर्नमेंट को पुल बैक किया जाए, सिर्फ सोशल सेक्टर्स पे फोकस किया जाए, ये इंप्लीमेंट नहीं करवाए जा सके। गवर्नमेंट ने कई तरह के इकोनॉमिक रिफॉर्म्स को अंजाम देना भी शुरू किया, खासतौर से नाइनटीन एटी फाइव और नाइनटीन एटी सिक्स की जो हमारी इंडस्ट्रियल पॉलिसीज हैं उनके थ्रू। लेकिन इसको हम ऑफिशियल इकोनॉमिक रिफॉर्म्स नहीं कह सकते नाइनटीन एटी फाइव एटी सिक्स की जो इंडस्ट्रियल पॉलिसीज थी, क्योंकि ऑफिशियली जो इकोनॉमिक रिफॉर्म्स इन इंडिया है वो कब से स्टार्ट हुए? नाइनटीन नाइंटी वन से। तो अगर हम जो हमारा ये फेज रहा, phase number three nineteen seventy four से नाइनटीन नाइंटी तक, और अगर हम शुरुआत से इक्यावन से लेकर नाइनटीन नाइंटी रफली forty years, four decades के पूरे इन्वेस्टमेंट मॉडल्स को समराइज करने की कोशिश करें तो कई कॉमन चीजें, कॉमन थीम्स, सेलिएंट फीचर्स निकल कर आते हैं। क्विकली एक शॉर्ट डिस्कशन हो जाए। पहला, इक्यावन से लेके नाइनटीन नाइंटी तक यह बहुत क्लियर रहा कि गवर्नमेंट मेन इन्वेस्टर बना रहा हमारी इकोनॉमी में। और एक्चुअली कई एक्सपर्ट्स का यह भी कहना है कि इस वजह से इंडिया ने बहुत डिले कर दिया हमारे प्राइवेट सेक्टर के पोटेंशियल को रियलाइज करने में या फॉरेन कैपिटल के पोटेंशियल को रियलाइज करने में, और उससे ओवरऑल एक नेगेटिव इंपैक्ट हम कह सकते हैं हमारी पूरी डेवलपमेंटल इन्वेस्टमेंट साइकिल पर देखने को मिला। पहला मेजर फीचर। दूसरा, over emphasis on public sector. हमारा जो ओवर एम्फेसिस रहा कि पब्लिक सेक्टर को ही फोकस किया जाए, प्राइवेट सेक्टर को अभी अलाउ नहीं किया जाए। पहली बार नाइनटीन सेवेंटी में एक स्टेप देखा गया, फिर नाइनटीन सेवेंटी फोर में स्टेप देखा गया, फिर नाइनटीन एटी फाइव एटी सिक्स की इंडस्ट्रियल पॉलिसीज में देखा गया। काफी डिले बेसिकली हो गया। और पब्लिक सेक्टर पर एम्फेसिस के अलावा नेशनलाइजेशन ड्राइव्स भी हमने देखी, कब? लेट नाइनटीन सिक्सटीज और अर्ली नाइनटीन एटीज में। इसका मतलब जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स थी या पीएसयूज थे, लार्ज एक्सटेंट तक, तब तक जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज थी, जो एशियन टाइगर्स थी, इन्होंने पब्लिक सेक्टर्स कब के इस दौरान प्राइवेटाइज करके वहां से एग्जिट कर चुके थे, ताकि सिर्फ वो सोशली ओरिएंटेड सेक्टर्स पर फोकस कर सके और जो public sector undertakings profit making नहीं थे उनको प्राइवेट हाथों में दे दिया जाए ताकि वो ज्यादा प्रॉफिट बेसिकली अर्न कर सके। इंडिया ने ऐसा नहीं किया। दूसरा फीचर। तीसरा फीचर कि जो टैक्स सिस्टम है इसका मेन फोकस था कि ज्यादा से ज्यादा टैक्सेस, टैक्स रेवेन्यू को कैसे जनरेट किया जाए। और एक लिमिट के बाद अगर आप टैक्स को बहुत ज्यादा बढ़ा देंगे या पेनल्टी बहुत ज्यादा बढ़ा देंगे तो लोग रिस्क लेने लग जाएंगे कि एक्चुअली क्योंकि टैक्स इतना ज्यादा है हम कंप्लाई नहीं करेंगे, क्योंकि पकड़े जाने के चांसेस बहुत कम है। तो टैक्स इवेजन या excessive tax burdens on citizens एक इंपॉर्टेंट फीचर रहा इस नाइनटीन फिफ्टी वन से नाइनटीन नाइंटी के इन्वेस्टमेंट मॉडल के पीरियड के दौरान। चौथा फीचर कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो अपने नॉन प्लान एक्सपेंडिचर्स हैं उनको काफी बार कट करना पड़ा, और इस वजह से कई बार यह भी देखा गया कि जो एसेंशियल एरियाज हैं, एजुकेशन है, हेल्थ केयर है, सोशल सेक्टर्स है, वहां भी जो फंड्स अवेलेबिलिटी थी उसका भी लगातार क्रंच बना रहा। पांचवा इंपॉर्टेंट फीचर कि गवर्नमेंट की एक्सेसिव डिपेंडेंस रही किस पे, जो हमारा इंटरनल फाइनेंशियल सिस्टम है उस पे। और उसकी वजह से क्या हुआ, एक वर्ड मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था, क्राउडिंग आउट इंपैक्ट देखा गया कि सारा फंड डाइवर्ट हो गया पब्लिक सेक्टर की तरफ, गवर्नमेंट लेड इनिशिएटिव्स की तरफ, प्राइवेट सेक्टर के लिए फंड्स बचे ही नहीं। तो जब प्राइवेट सेक्टर के लिए फंड्स नहीं बचे फाइनेंशियल सिस्टम में, तो वो कैसे अपनी एक्टिविटीज के लिए, मान लीजिए इंडस्ट्री मुझे सेटअप करनी है, कैपिटल रिक्वायरमेंट है, या मुझे वर्किंग कैपिटल चाहिए रोजमर्रा की चीजों के लिए, वो फंड्स कहां से आएंगे? फॉरेन कैपिटल आपने अभी अलाउ नहीं की, इंटरनल मार्केट के ज्यादातर फंड्स ने आपने क्राउड आउट कर दिए और खुद सारा डाइवर्ट लेके चले गए, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फीचर रहा।
जो सिक्स इंपॉर्टेंट फीचर है टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन। कोशिश की गई कि टेक्नोलॉजी ट्रांसफर एटसेट्रा के थ्रू कोशिश की जाए कि technology, state of the art technology को हम ग्लोबल जो प्रैक्टिसेस है उनको इंडिया में भी ला सकें, लेकिन उसकी सक्सेस बहुत लिमिटेड तौर पे देखने को मिली। हम एक्चुअली डिप्राइव रहे best of the technology, state of the technology, उसके अलावा बेटर प्रोसेसेस से, एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स से या ग्लोबलाइजेशन से, इन पॉलिसीज की, रेस्ट्रिक्टेड पॉलिसीज की वजह से। उसके अलावा जो हमारी फंडिंग के मेन रिसोर्सेज थे वो गवर्नमेंट के टैक्स रेवेन्यूज थे, इंटरनल बोरोइंग्स थी, एक्सटर्नल बोरोइंग्स और फ्रेशली प्रिंटेड करेंसीज। इसके अलावा हमारा और कोई सोर्स ऑफ रेवेन्यू इस वक्त तक नहीं रहा। तो क्लियरली एक हमें लगातार लैग देखने को मिला कि जो हमारी फंड्स की रिक्वायरमेंट है, एक लाख करोड़ की रिक्वायरमेंट है, शायद अस्सी हज़ार करोड़ से ही हम बेसिकली जनरेट कर सके। तो ना ही उतने फंड्स हम जनरेट कर पाए, ना ही हम उनको मोबिलाइज करवाए, जिसकी वजह से लगातार मिसमैच रहा रिक्वायरमेंट में और basically supply and mobilisation of funds. और धीरे धीरे ये चीजें एक बड़े क्राइसिस के तौर पर बिल्ड होने लगी फिस्कली, क्योंकि हमने देखा बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस, साथ ही साथ जो हमारे इंडस्ट्रियल और इंफ्रास्ट्रक्चरल सेक्टर्स थे वो भी ग्लोबली पिछड़ते हुए जाते रहे, क्योंकि आपके पास फंड्स नहीं है तो शायद आप हाईवेज ना बना पाए, एक्सप्रेस एक्सप्रेसवेज ना बना पाए, आप रोड्स ना बना पाए, आप इलेक्ट्रिसिटी इंश्योर ना कर पाए, आप इंडस्ट्रीज बेसिकली स्टैब्लिश ना कर पाए। और उसका अल्टीमेट इंपैक्ट क्या होगा, आपकी जो इंडस्ट्रीज होंगी, आपकी प्राइवेट सेक्टर, पब्लिक सेक्टर, ये अनकॉम्पिटिटिव हो जाएंगे, ग्लोबली आप कॉम्पीट नहीं कर पाएंगे, आप इनएफिशिएंट होंगे, आपकी कॉस्ट ज्यादा होगी। दूसरे कंट्री में वही चीज बनी हुई, क्योंकि बेटर लॉजिस्टिक्स इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो शायद कम कॉस्ट पे उस चीज को मैन्युफैक्चर कर पाए। और जब इंटरनेशनल मार्केट में आप दोनों कंट्रीज की प्रोडक्ट्स को ऑफर करेंगे, क्योंकि आपका जो प्रोडक्ट है उसके हो सकता है क्वालिटी कॉम्प्रोमाइज हो और एक्सपेंसिव हो, आपके प्रोडक्ट की बजाय दूसरे कंट्री के प्रोडक्ट को लोग सकता है लोग ज्यादा प्रेफर करें। और अर्ली नाइनटीन सिक्सटीज में ही बहुत क्लियर हो गया था कि जो इंडिया का प्राइवेट सेक्टर है अब ये धीरे धीरे इस लायक हो गया है और इंटरेस्टेड भी है कि बहुत सारे areas, industrial areas, infrastructure areas में अब इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार है, केपेबल है, फिट है, ऑपरेट कर सकता है। लेकिन उसके बावजूद जो भी डिसीजन मेकिंग रही होगी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने nineteen eighty five, in fact nineteen ninety में कहूंगा, तब तक जो मोनोपोली सेक्टर्स हैं या रिजर्व सेक्टर हैं उनके इंडिया के जो प्राइवेट सेक्टर्स हैं उनके लिए ओपन अप नहीं किया। तो दोस्तों ये हमारा पहले तीन फेज या three phases of investment models का डिस्कशन रहा from nineteen fifty one to nineteen ninety. पहला फेज इक्यावन टू उनसठ, दूसरा सेवेंटी टू सेवेंटी थ्री, फिर सेवेंटी फोर टू नाइनटीन नाइंटी। अब मेजर चेंज, अब हम आ गए हैं नाइनटीन नाइंटी वन, और नाइनटीन नाइंटी वन से आपके माइंड में क्या क्लिक होता है? इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। इसको कहा जाता है फेज फोर, और ये फेज अभी तक चलता चला आ रहा है। बहुत सारे वीक फंडामेंटल्स, जैसा हम अभी देखते गए कि किस तरीके से हम रिसोर्सेज जनरेट नहीं कर पा रहे हैं, मिसमैच है, कितने हमें फंड्स चाहिए, कितना हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, लगातार बाहर से बोरो कर रहे हैं, उधार ले रहे हैं। साथ ही साथ जब गल्फ वॉर वन हुआ, पेट्रोलियम प्राइसेस बेसिकली बढ़ने लगी और सारे फैक्टर्स के कॉम्बिनेशन जो बहुत डिकेड से लगातार इन मेकिंग थे, उसकी वजह से लेट नाइनटीन एटीज़ में India balance of payment crisis को बेसिकली फेस करने लगा और ये इतना ज्यादा बढ़ गया कि नाइनटीन नाइंटीज़ में फाइनली इंडिया को इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड या I am F के पास जाना पड़ा to seek financial help, financial मदद के लिए। I M F, international monetary fund ने अग्री किया कि हम इंडिया को बेल आउट करेंगे, फाइनेंशियली हेल्प करेंगे, लेकिन जैसा इंग्लिश में कहा जाता है, there are no free lunches in the world, कि फ्री में कुछ नहीं मिलता। I am F ने भी इंडिया के ऊपर कई सारी कंडीशंस को इंपोज किया और ये I am F की इंपोज्ड कंडीशंस ही रही जिन्होंने इंडिया को फोर्स किया कि आप अपनी इकोनॉमी को रिस्ट्रक्चर करेंगे, आप फंडामेंटल चेंजेस अपनी इकोनॉमी में लाएंगे। और जो इकोनॉमिक रिफॉर्म स्टार्ट हुए नाइनटीन नाइंटी वन, उसमें प्राइवेटाइजेशन, लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन और प्राइवेट सेक्टर कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, चाहे वो डोमेस्टिक प्राइवेट सेक्टर हो, चाहे वो फॉरेन प्राइवेट सेक्टर हो। हमारी पूरी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की स्टोरी में ये स्टार्ट हुआ phase four starting from nineteen ninety one. तो बहुत अलग तरह का इन्वेस्टमेंट मॉडल। अभी हमने सात या आठ सीलिएंट फीचर्स हमने बेसिकली डिस्कस किए कि नाइनटीन फिफ्टी वन में जो हमारे इन्वेस्टमेंट मॉडल्स की शुरुआत हुई, नाइनटीन नाइंटी तक उसके क्या फीचर्स रहे। अब नाइंटी वन में जब इकोनॉमिक रिफॉर्म स्टार्ट हुए तो एक्चुअली पूरा सीन ही चेंज हो गया। कुछ इंपॉर्टेंट इसके एलिमेंट्स डिस्कस कर लेते हैं। नाइनटीन नाइंटी वन या फेज फोर का जो इन्वेस्टमेंट मॉडल रहा, जो मोनोपोली सेक्टर्स थे खासतौर से इंडस्ट्रीज के लिए, फाइनली ये जो कंडीशंस रखी I am F ने कि प्राइवेट सेक्टर ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, उसके लिए ओपन अप किए जाने लगे। सिर्फ कुछ ही सेक्टर्स जैसे न्यूक्लियर रिसर्च हो, न्यूक्लियर पावर हो और रेलवेज हो, इनको अभी भी प्राइवेट सेक्टर के लिए बंद रखा गया, लेकिन इवेंचुअली इवन न्यूक्लियर पावर और रेलवेज को भी प्राइवेट सेक्टर के लिए ओपन अप कर दिया गया है। इसमें आप डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट हो उसको बेसिकली अलाउ करेंगे। शुरुआत में छब्बीस परसेंट अलाउ किया, बाद में अब सौ परसेंट तक कई सेक्टर्स में अलाउ कर दिया गया है। ये जो नया इन्वेस्टमेंट मॉडल स्टार्ट हुआ फेज फोर नाइनटीन नाइंटी वन से, इसमें जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें पहले गवर्नमेंट लेड इन्वेस्टमेंट था, अब वो होगा प्राइवेट लेड इन्वेस्टमेंट। पहला मेजर चेंज, इंडस्ट्री में प्राइवेट सेक्टर का बड़ा पार्टिसिपेशन, जो मोनोपोली सेक्टर्स थे उनको भी प्राइवेट सेक्टर के लिए ओपन अप किया जाने लगा। और इंफ्रास्ट्रक्चर में पूरी जो थॉट प्रोसेस आइडियोलॉजी है वो गवर्नमेंट गवर्नमेंट लेड इन्वेस्टमेंट के बजाय अब प्राइवेट लेड इन्वेस्टमेंट होने लगा। सेकंड इंपॉर्टेंट एलिमेंट कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, इन्होंने एक नया आइडिया इंट्रोड्यूस किया पहली बार, जिसको कहा जाता है triple P model, public private partnership. और इसमें पब्लिक सेक्टर के साथ साथ गवर्नमेंट के साथ साथ अब प्राइवेट सेक्टर भी पार्टनरशिप में उतर सकती है अलग अलग प्रोजेक्ट्स में। और इसका पर्पस यही था कि इस इनिशिएटिव या public private partnership P P P model के थ्रू हम वो कॉन्फिडेंस, वो स्पेस प्राइवेट सेक्टर को दे पाएंगे कि उन एरियाज को भी वो एंटर करना शुरू कर दें जो शायद अभी तक प्राइवेट सेक्टर के लिए क्लोज थे, या जहां पे प्राइवेट सेक्टर को लगता था कि अभी हम शायद तैयार नहीं है, केपेबल नहीं है। टेंथ प्लान तक अगर हम देखें तो जो प्राइवेट सेक्टर है उसका जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें रफली कंट्रीब्यूशन इक्कीस परसेंट देखा गया through triple P mode. Eleventh plan में वही बढ़ के बत्तीस परसेंट हो गया। और जो ट्वेल्थ प्लान रहा उसमें हमारा प्लान था कि ट्रिपल पी मॉडल के थ्रू या पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के थ्रू इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में प्राइवेट सेक्टर का जो कंट्रीब्यूशन होगा वो रफली अड़तालीस टू पचास परसेंट के आसपास रहेगा। मतलब increasing reliance on private sector investment in infrastructure sector. Triple P का इंट्रोडक्शन एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट रहा। तीसरा इंपॉर्टेंट एलिमेंट ट्रिपल पी, एक तो हमने देखा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप और एक हो गया triple P public private people partnership. और ये कॉन्सेप्ट कब स्टार्ट हुआ? In the year two thousand two. ये स्टार्ट हुआ जो हमारा टेंथ प्लान है टू थाउजेंड टू से टू थाउजेंड सेवन तक। और इसके थ्रू कोशिश की गई कि जो लोकल लेवल है वहां के रिसोर्सेज को मोबिलाइज किया जा सके ताकि हम फिजिकल और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर लोकल लेवल पे भी लोगों की पार्टनरशिप के साथ, उनके कंट्रीब्यूशन के साथ बेसिकली इंश्योर कर सकें। और ये इनिशिएटिव बहुत सक्सेसफुल देखा गया। जब हम बात कर लें वाटरशेड मैनेजमेंट की, जैसे गुजरात में बहुत सक्सेसफुल मॉडल देखा गया पानी पंचायत के थ्रू, जिसमें पब्लिक मतलब गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर, उसके साथ लोगों ने भी पार्टनरशिप करना शुरू किया। यह हो गया हमारा तीसरा important element of the phase four of the investment model, which starts from post economic reforms era of nineteen ninety one. चौथा इंपॉर्टेंट एलिमेंट कि प्राइवेट सेक्टर को सपोर्ट किया जा सके, उनको फंड्स मिल सके, इसके लिए गवर्नमेंट ने एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड भी स्टैब्लिश किया कि मान लीजिए ऐसे एरियाज हैं जहां पे प्राइवेट सेक्टर एंटर करना चाहता है या गवर्नमेंट चाहती है कि प्राइवेट सेक्टर एंटर करे, लेकिन एक्चुअली प्राइवेट सेक्टर जितना फंड खुद जनरेट कर पा रहे हैं और जितनी जरूरत है उस सेक्टर को, उसमें जो गैप रह गया इसको फंड करने के लिए वायबिलिटी गैप फंडिंग या वी जी एफ जिसको कहा जाता है, इसका कॉन्सेप्ट भी हमको देखने को मिला phase four starting from nineteen ninety one. अच्छा, ये जो ट्रिपल पी का आइडिया है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, कितने डिफरेंट टाइप के मॉडल्स हो सकते हैं इसके? बहुत सारे। जैसे B O T, build operate transfer, कि प्राइवेट प्लेयर ही इसको बिल्ड करेगा, वही ऑपरेट करेगा, और मान लीजिए ट्वेंटी इयर्स के लिए कॉन्ट्रैक्ट है तो ट्वेंटी इयर्स के बाद उसको सरकार को, गवर्नमेंट को ट्रांसफर कर देगा। सिमिलरली बी ओ ओ मतलब बिल्ड ओन ऑपरेट, कि आप ही बिल्ड करेंगे, आप ही उसके ओनर हैं, आप ही उसको फाइनली ऑपरेट करते रहेंगे। बी ओ टी मतलब build own operate transfer. Similarly B L T build lease transfer, B O L T build operate lease transfer, D B F O design build finance operate. आप ही डिजाइन करेंगे, आप ही बिल्ड करेंगे, आप ही उसके लिए फाइनेंशियल रिसोर्सेज लाएंगे और आप ही उसको ऑपरेट करेंगे। D B O T design build operate transfer, D C M F design construct manage finance etcetera. बहुत सारे डिफरेंट सब मॉडल्स हो सकते हैं ट्रिपल पी बेसिकली मॉडल के। जो सिक्स्थ इंपॉर्टेंट एलिमेंट है कि एक्चुअली Resource Mobilization, खासतौर से सोशल सेक्टर का अगर हम देखें तो वो गवर्नमेंट से तो आएगा ही आएगा, लेकिन क्योंकि गवर्नमेंट एक लिमिटेड कैपेसिटी है कि सोशल सेक्टर में कितना फंड बेसिकली दे सके, उसके लिए गवर्नमेंट एक नया नोवल कॉन्सेप्ट लेके आई। और अगर आप दो हज़ार तेरह के कंपनीज एक्ट में जो अमेंडमेंट्स किए गए और जो कॉन्सेप्ट आया सी एस आर का, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि मतलब जो प्राइवेट फर्म्स हैं, प्राइवेट कंपनीज हैं, वो भी अपने प्रॉफिट का एक स्मॉल परसेंटेज जो हमारे सोशल सेक्टर हैं, चाहे एजुकेशन हो, हेल्थ हो, इंफ्रास्ट्रक्चर एटसेट्रा, उसमें बेसिकली इन्वेस्ट करना इंश्योर करेंगे। इनफैक्ट दो हज़ार पंद्रह में गवर्नमेंट ने यह भी कहा कि जो पी एस यूज हैं वो भी अपनी अर्निंग्स का एक पार्ट या सी एस आर का एक पार्ट स्वच्छ भारत अभियान में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, करेंगे। इसका मतलब इवेंचुअली जो इंपॉर्टेंट एलिमेंट एक और हुआ पोस्ट नाइनटीन नाइंटी वन कि कॉर्पोरेट सेक्टर का डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट कैसे हो through basically C S R social sector में, ये भी एक नई चीज निकल कर आई। इसका मतलब अब कॉर्पोरेट सेक्टर कैसे इनफ रिसोर्सेज को मोबिलाइज करेगा, एक तो खुद की नीड्स के लिए, साथ ही साथ सी एस आर नीड्स के लिए। इसके लिए गवर्नमेंट भी tax structure reforms, financial reforms, fiscal policy reforms को लाना शुरू कर चुकी थी ताकि हमारा कॉर्पोरेट सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर और ज्यादा फ्लरिश कर सके। मतलब अब नाइनटीन नाइंटी वन या फेज फोर के बाद देखें तो इकोनॉमी की जो डिपेंडेंसी है प्राइवेट पार्टिसिपेशन सिर्फ इंडस्ट्रीज में ही नहीं, इंफ्रास्ट्रक्चर में ही नहीं, लेकिन सोशल सेक्टर में भी प्राइवेट पार्टिसिपेशन हमें बढ़ता हुआ दिखाई देने लगा। और कोशिश यही की गई कि गवर्नमेंट जो पहले गलती करती आ रही थी कि सारा फंड खुद ले जाती थी और प्राइवेट सेक्टर के लिए क्राउड आउट कर दी थी, ये क्राउडिंग आउट इफेक्ट अब फिर से ना हो।
और इसके लिए गवर्नमेंट ने फिस्कल कंसोलिडेशन की प्रोसेस को पहली बार सोचना शुरू किया। मतलब फिस्कल कंसोलिडेशन का मतलब है कि गवर्नमेंट ऐसा नहीं क्योंकि पावरफुल है, ताकतवर है, सॉवरेन है, तो इतना ज्यादा मार्केट से पैसा बोरो कर ले कि फिस्कल डेफिसिट बढ़ता जाए, लोन्स को चुका नहीं पाए, और क्योंकि आप मार्केट से बोरो करते जा रहे हैं प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ पैसा बचेगा नहीं, आप क्राउड आउट कर देंगे, तो एक लिमिट हम सेट कर देंगे कि इससे ज्यादा आपका फिस्कल डेफिसिट ना हो, इससे ज्यादा आपका रेवेन्यू डेफिसिट ना हो, ताकि आपके फाइनेंसेस एक कंट्रोल में रहे। तो इससे दो फायदे हैं, एक तो आपके फाइनेंसेस कंट्रोल में रहेंगे, दूसरा आप मार्केट से एक्सेसिव मनी बेसिकली बोरो नहीं करेंगे, तो प्राइवेट प्लेयर्स के लिए जो एफिशिएंटली ऑपरेट कर रहे हैं उनके लिए भी मार्केट में इनफ कैपिटल अवेलेबल रहेगी। साथ ही साथ जो सब्सिडीज हैं इनको और ज्यादा टारगेटेड कैसे बनाया जाए ताकि उनकी डिलीवरी बेटर हो सके, पेंशन रिफॉर्म्स लाए गए ताकि जो ये ओवरवेलमिंग सब्सिडी बर्डन है फाइनेंशियल सिस्टम पे इसको कैसे कम किया जा सके, और वो जो फंड्स हमारे जब बचेंगे इनको प्राइवेट सेक्टर को कैसे अवेलेबल करवाया जा सके ताकि एफिशिएंटली हमारी इकोनॉमी रन कर सके। इसके अलावा किस तरीके से जनरल पब्लिक की स्पेंडिंग के लिए और इन्वेस्टमेंट के लिए फंड्स और रिसोर्सेज अवेलेबल हो सके, इसके लिए किस तरीके से चीप इंटरेस्ट रेट पे आप उनको फंड्स अवेलेबल करवाए जा सके, कैसे अच्छा फाइनेंशियल एनवायरनमेंट आप स्टैब्लिश कर सकते हैं, कैसे आप इन्फ्लेशन को स्टेबलाइज कर सकते हैं, कैसे आप एक्सचेंज रेट को स्टेबलाइज कर सकते हैं, कैसे आप पूरी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की स्टोरी में इंपॉर्टेंट एलिमेंट क्या होगा, इंक्लूसिवनेस ला सकते हैं। ये भी फेज फोर जो nineteen ninety one post economic reform हमारा स्टार्ट हुआ इन्वेस्टमेंट मॉडल्स का, उसका इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। अब जब नई गवर्नमेंट आई मिड टू थाउजेंड फोर्टीन में, उसके बाद एक नई बेसिकली एनर्जी रिन्यूड सिनर्जी देखने को मिली कि किस तरीके से प्राइवेट सेक्टर फ्लरिश कर सके, उसके लिए एक अच्छा performing competitive conducive environment create किया जा सके। जैसे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को कैसे इंप्रूव कर सकें, लाइसेंसेस को कट डाउन कैसे कर सकें, या अगर किसी कंपनी को बंद करना है उसको कैसे जल्दी से करवा सकें, लेबर रिफॉर्म्स कैसे लाए जा सकें, या right kind of land acquisition law कैसे लाएं, लेबर लॉज को कैसे रिफॉर्म करें, कंपनीज लॉ को रिफॉर्म कैसे करें, टैक्स लॉज को, digitization of the government process को कैसे करें, ये बहुत सारे इनिशिएटिव्स रिफॉर्म्स गवर्नमेंट लगातार कोशिश कर रही है। इसका मतलब अगर हम इक्यानवे के बाद, इनफैक्ट मैं कहूंगा नाइनटीन फिफ्टी वन से ही आप देख लीजिए कैसे अलग अलग फेजेस इन्वेस्टमेंट मॉडल्स आते गए। पहले सिर्फ government led up to nineteen sixty nine, उसके बाद सेवेंटी में इंडस्ट्रियल पॉलिसी के थ्रू पहली बार प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को अलाउ किया गया, फिर फेरा नाइनटीन सेवेंटी फोर के थ्रू फॉरेन कैपिटल को through technology transfer basically allow किया गया। उसके बाद फिर कॉन्सेप्ट आया nineteen eighty five industrial policy, eighty five eighty six joint ventures का। और जब नाइनटीन नाइंटी वन में बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस हुआ, I am F ने कंडीशंस इंपोज की इंडिया में, इंडियन लीडरशिप ने रिफॉर्म्स को रोल आउट करना शुरू किया, जिसमें प्राइवेट सेक्टर को एक मेजर सेंट्रल पिवोटल रोल दिया। उसके बाद पूरा इन्वेस्टमेंट मॉडल पब्लिक लेड या गवर्नमेंट लेड से अब हो गया private led investment model in the Indian economy. अब मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या इवन स्टेट गवर्नमेंट्स, उनका फोकस है कि हम प्राइवेट प्लेयर्स ऐसे एरियाज जहां पे वो केपेबल हैं, इंटरेस्टेड हैं, डिमांड है, वहां पे प्राइवेट सेक्टर सप्लाई करेगा सर्विसेज और गुड्स को। और जो गवर्नमेंट है वो सिर्फ एक फैसिलिटेटर या केयर टेकर या रेगुलेटर की तरह बेसिकली वर्क करेगी। कैसे करेगी कि आप राइट काइंड, ठीक तरह का फाइनेंशियल सिस्टम आप डिजाइन करेंगे, आप एक प्रॉपर लीगल फ्रेमवर्क तैयार करेंगे, आप प्रॉपर लेबर लॉज तैयार करेंगे, मतलब आप वो सारे मसाले, इंग्रेडिएंट्स, आप वो माहौल पूरा देंगे कि आपका प्राइवेट सेक्टर फ्लरिश कर सके। और गवर्नमेंट सेक्टर सिर्फ उन्हीं एरियाज में रहेगा जहां पर प्राइवेट सेक्टर या तो अभी इंटरेस्टेड नहीं है, या अभी केपेबल नहीं है, या अभी कैपेसिटी नहीं है। बाकी सारे सेक्टर से धीरे धीरे एग्जिट करेगा और प्राइवेट सेक्टर को एक लीड रोल देने की डायरेक्शन में पूरी Indian Economy बेसिकली काम करेगी दोस्तों। तो ये हमारा आज का third part of the discussion कि किस तरीके से इंक्लूसिवनेस ऑफ ग्रोथ, उसके साथ Resource Mobilization, Resource Mobilization में कौन कौन से डिफरेंट बेसिकली फेजेस आए, इंडिया ने किस तरीके से अपने गेम को चेंज करते रहे टाइम के साथ, लेसन्स लर्न करने के साथ, क्या पॉजिटिव साइड्स रही, क्या उनकी वीकनेसेस रहे, गैप्स रहे। तो अब हमारा डिस्कशन चल पड़ता है आज के लेक्चर के लास्ट फेज में कि जब हमने अच्छे प्लान्स बना लिए, रिसोर्सेज हमें क्या चाहिए उसको मैप आउट कर लिया, इन्वेस्टमेंट मॉडल्स के थ्रू उन रिसोर्सेज को, फंड्स को मोबिलाइज करना शुरू कर दिया, अवेलेबल करवाना शुरू कर दिया, तो फिर लास्ट पार्ट क्या बचता है? इन सारे प्लान्स को, इन सारे प्रोसेसेस को, प्रोजेक्ट्स को, प्रोग्राम्स को ग्राउंड लेवल पे, जमीनी स्तर पे इंप्लीमेंट बेसिकली करवाना, एग्जीक्यूट करवाना। और किस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इन प्लान्स को जमीनी स्तर पे इंप्लीमेंट करवाती रही होगी दोस्तों। जो पूरी एक्सरसाइज है प्लान डेवलपमेंट की इंडिया में, ये दो टाइप की स्कीम्स पे फोकस रही है और इन दोनों टाइप्स की स्कीम के अंडर ही जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं, जितने भी प्लान्स हैं, जितने भी प्रोग्राम्स हैं, वो फॉल करते रहे हैं। पहला सेंट्रल सेक्टर स्कीम और दूसरा सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। इनका नाम आपने थोड़ी देर पहले सुना होगा, अब डिटेल में एक एक करके इनको समझने की कोशिश करते हैं।
दोनों स्कीम्स, चाहे वो सेंट्रल सेक्टर स्कीम हो या सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम हो, इनका नाम बेसिकली ड्राइव होता है कि किस तरीके से इनकी फंडिंग आती है, साथ ही साथ किस तरीके से इनको इंप्लीमेंट बेसिकली करवाया जाता है। जैसे जो पहली स्कीम है सेंट्रल सेक्टर स्कीम, ये यूनियन गवर्नमेंट द्वारा या सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा हंड्रेड परसेंट फंडेड होती है, लेकिन इसको इंप्लीमेंट कौन करवाता है? State governments. और इसमें जनरली सिर्फ वही स्कीम्स ली जाती हैं जो एक्चुअली कौन सी लिस्ट ऑफ the constitution में होंगी, of course union list of the constitution में जो इंक्लूड होंगी, उन्हीं सब्जेक्ट्स के ऊपर जो प्रोग्राम्स, पॉलिसीज, प्रोजेक्ट्स हैं, प्लान्स हैं, उनको सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स में इंक्लूड किया जाता है। इसके अलावा कुछ प्रोजेक्ट्स, कुछ स्कीम्स, कुछ प्रोग्राम्स ऐसे भी हो सकते हैं जो सेंट्रल मिनिस्ट्रीज डायरेक्टली भी इंप्लीमेंट करें स्टेट्स में या यूनियन टेरिटरीज में, इनको भी आप सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स कहेंगे। लेकिन अगर कोई सेंट्रल मिनिस्ट्री इसको डायरेक्टली स्टेट या यूनियन टेरिटरी में इंप्लीमेंट करवाती है, हो सकता है उसका फंड स्टेट्स को ट्रांसफर ना करे और खुद ही डायरेक्ट ट्रांसफर करे बेनिफिशियरीज को या इंप्लीमेंटेशन के वक्त। अगर हम दो हज़ार सोलह सत्रह का एक मेजर लैंडमार्क रिफॉर्म देख लें इन सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स में, तो ऐसा लगता है कि रफली जो पंद्रह सौ ऐसी स्कीम्स हुआ करती थी उनको दो हज़ार सोलह सत्रह के बजट के थ्रू मेजरली रिफॉर्म करके सिर्फ तीन सौ स्कीम्स में ही कन्वर्ज रिस्ट्रक्चर कर दिया है। और इसका एम, ऑब्जेक्टिव, पर्पस यही रहा कि किस तरीके से ओवरलैपिंग, डुप्लिसिटी और बेटर मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन हम कर सके। इस के डायरेक्शन में, इस एम के साथ, इस ऑब्जेक्टिव के साथ पंद्रह सौ सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स को अब पुल डाउन करके सिर्फ तीन सौ स्कीम्स में कन्वर्ट कर दिया गया है। तो ये हो गया हमारा पहला सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स, मतलब यूनियन गवर्नमेंट हंड्रेड परसेंट fund करेगी और इंप्लीमेंट कौन करवाएगी? स्टेट्स। लेकिन कुछ सेंट्रल मिनिस्ट्रीज हो सकता है स्टेट्स के थ्रू ना करवाएं, खुद भी डायरेक्टली करवा सकती हैं। जो दूसरा लार्जर चंक है जिसको कहा जाता है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स या C S S. Centrally sponsored schemes में एक सर्टेन परसेंटेज होती है फंड की, ये देते हैं सेंटर और बाकी बचा हुआ बेसिकली स्टेट्स, और इंप्लीमेंट कौन करता होगा? State governments. Centrally sponsored schemes में कोई भी सेंट्रल मिनिस्ट्री डायरेक्टली स्टेट्स में या यूनियन टेरिटरीज में इनको इंप्लीमेंट नहीं करवाती। जो सी एस एस हैं इनको कौन सी लिस्ट या सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम को कौन सी लिस्ट से लिया जाता होगा? जो स्टेट लिस्ट है कॉन्स्टिट्यूशन के, ऐसे सब्जेक्ट्स जो स्टेट के डोमेन में फॉल करते हैं, ताकि स्टेट्स अपनी प्रायोरिटी एरियाज में फंडिंग और अटेंशन को इंश्योर कर सके सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू। और जो फंड्स हैं ज्यादातर जो स्टेट्स के कंसोलिडेटेड फंड्स हैं या consolidated fund of the states हैं, उनके थ्रू डायरेक्टली हो सकता है ट्रांसफर किए जाते हों। कुछ स्कीम्स में हो सकता है funds consolidated fund of the states की बजाय स्टेट्स के या डिस्ट्रिक्ट के या लोकल बॉडीज को डायरेक्ट भी हो सकता है दिए जाते रहे होंगे।
जो बैजल कमेटी रिपोर्ट है नाइनटीन एटी सेवन, उसके हिसाब से जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं उन स्कीम्स को आप कह सकते हैं कि जिनको सेंट्रल मिनिस्ट्रीज या डिपार्टमेंट्स इंप्लीमेंट करवाते हैं स्टेट्स के थ्रू, चाहे पैटर्न ऑफ फाइनेंसिंग बेसिकली कुछ भी हो, जब तक कि वो स्कीम्स किस लिस्ट में फॉल करती हो, स्टेट लिस्ट में, और किस लिस्ट में फॉल नहीं करती हो, यूनियन लिस्ट में। इसका मतलब कॉन्सेप्चुअली अगर आप देखें तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम और एडिशनल सेंट्रल असिस्टेंस, ये दोनों ही सेंट्रल गवर्नमेंट बेसिकली किसको पास करती है, स्टेट गवर्नमेंट को। डिफरेंस दोनों में ही, दोनों में किसमें, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम और एडिशनल सेंट्रल असिस्टेंट जिसको ए सी ए भी कहा जाता है, कि किस तरीके से इनका हिस्टोरिकल एवोल्यूशन बेसिकली हुआ है, किस तरीके से बजट कंट्रोल होता है, फंड्स कैसे रिलीज होते हैं दोस्तों। अब central plan assistance C P A क्या होता है, नाम सुना होगा। सेंट्रल प्लान असिस्टेंस एक फाइनेंशियल असिस्टेंस है जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया प्रोवाइड करती है, किसके लिए, कि स्टेट के जो Five Year Plans हैं उनको सपोर्ट किया जा सके। और ऐसे फाइनेंशियल असिस्टेंस को क्या कहा जाता है, सेंट्रल प्लान असिस्टेंस या सेंट्रल असिस्टेंस। असिस्टेंस मतलब सेंटर असिस्ट कर रही है स्टेट्स को ताकि स्टेट्स अपने Five Year Plans को इंप्लीमेंट कर सके। इसके अगर आप देखेंगे तो तीन इंपॉर्टेंट सबसेक्शंस हैं सेंट्रल प्लान असिस्टेंस के। पहला normal central assistance, N C A जिसको कहते हैं। एनसीए एक्चुअली बेस्ड है जिसको गाडगिल मुखर्जी फॉर्मूला कहा जाता है, उस फॉर्मूले के बेसिस पे normal central assistance central government देती है as central plan assistance to the states. और ये जो नॉर्मल सेंट्रल असिस्टेंस होता है ये अनटाइड होता है, मतलब ये किसी पर्टिकुलर प्रोजेक्ट या सेक्टर के साथ टाइड नहीं होगा। या आपको अनटाइड पैसा मान लीजिए ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ आपको दे दिए, सेंट्रल गवर्नमेंट ये नहीं कहेगी कि इसको किस पे खर्च करना है, आपको जिस भी एरिया पे, जिस भी फाइव ईयर प्लान के कंपोनेंट पे इसको खर्च करना है, इसको आप खर्च कर सकते हैं। गाडगिल फॉर्मूला ने एक्चुअली फोर्थ प्लान में इस फॉर्मूले को इंप्लीमेंट किया गया कि ये नॉर्मल सेंट्रल असिस्टेंस होगा, ये कैसे स्टेट्स को दिया जाएगा। तब से इसको कई बार रिवाइज किया जा चुका है। जो सेंट्रल प्लान असिस्टेंस है या सी पी ए है, उसका normal central assistance N C A के अलावा जो सेकंड इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होगा या कंपोनेंट होगा वो होगा एडिशनल सेंट्रल असिस्टेंस या ए सी ए। और ये बेसिकली प्रोवाइड किया जाता है externally aided projects, E A P S भी जिनको कहा जाता है। इस पे अभी कोई सीलिंग नहीं है, लेकिन जैसे नॉर्मल सेंट्रल असिस्टेंस अनटाइड है, मतलब आप किसी भी प्रोजेक्ट पे इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं, एडिशनल सेंट्रल असिस्टेंस या A C A actually scheme based है, मतलब जिस स्कीम के लिए आपको जितना पैसा मिलेगा आप सिर्फ उसी स्कीम पे उस पैसे को खर्च कर सकते हैं।
और ये सारी स्कीम्स, कौन कौन सी schemes additional central assistance में फॉल करती हैं, अगर आप ये स्टेटमेंट सोलह देखेंगे एक्सपेंडिचर बजट वॉल्यूम वन का, तो उसमें आप सारी डिटेल्स को बहुत क्लियरली पढ़ सकते हैं दोस्तों। एडिशनल सेंट्रल असिस्टेंस, ये एक्चुअली जो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं, जब फाइनेंशियल स्ट्रेस होता है, मतलब उनकी जो रिक्वायरमेंट है फंड्स की वो कंप्लीट नहीं होती है, तो ऐसे स्टेट्स को भी, स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स को भी सेंटर देता है, जो अगले टेन इयर्स में रिकवर करता है सेंटर स्टेट्स के थ्रू। और जो तीसरा इंपॉर्टेंट बेसिकली एलिमेंट हो गया है सेंट्रल प्लान असिस्टेंस का, वो है special central assistance S C A. ये स्पेशल प्रोजेक्ट्स या स्पेशल प्रोग्राम्स जैसे कि वेस्टर्न घाट्स डेवलपमेंट प्रोग्राम या बॉर्डर एरियाज डेवलपमेंट प्रोग्राम, इनके लिए दिया जाता है। नाम से समझ गए होंगे, स्पेशल सेंट्रल असिस्टेंस, इसका मतलब स्पेशल प्रोजेक्ट्स के लिए, पर्टिकुलर प्रोजेक्ट्स के लिए। वहीं पे additional central assistance, additional central assistance A C A दिया जाता है एक्सटर्नली एडेड प्रोजेक्ट्स के लिए, स्कीम बेस्ड है। वहीं पे normal central assistance Gadgil Mukherjee formula, जो कि फोर्थ फाइव ईयर प्लान से स्टार्ट हुआ, वो अनटाइड है, किसी पर्टिकुलर स्कीम या प्रोजेक्ट से रिलेटेड नहीं है। तो ये तीन बेसिकली सब कंपोनेंट्स हो गए सेंट्रल प्लान असिस्टेंस के, कौन कौन से फाइनेंशियल कंपोनेंट्स हैं। इसके अलावा ये जो स्पेशल प्लान है, ये सिर्फ स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स को ही दिया जाता है, ताकि उनकी जो प्लानिंग नीड्स हैं और खुद के जो रिसोर्सेज हैं उनके बीच में जो गैप है उसको सेंट्रल गवर्नमेंट बेसिकली फिल कर सके। इसका मतलब चाहे वो एसपीएस हो, एसीए हो, स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए ये सेंट्रल गवर्नमेंट सिर्फ इसलिए देती है कि एक्चुअली आप क्योंकि रिसोर्सेज जनरेट नहीं कर सकते, हो सकता है ज्योग्राफिकली आप ऐसी पोजीशन में हो, इकोनॉमिकली आप फाइनेंशियल स्ट्रेस में हो, तो हम उस गैप को फुलफिल करने के लिए आपको ये एक्स्ट्रा फंडिंग दे देते हैं, लेकिन टेन इयर्स में इसको फिर हम वापस रिकवर करेंगे दोस्तों। सेंट्रल असिस्टेंस पर्टिकुलरली एसीए की फॉर्म में जो आता है, मतलब एडिशनल सेंट्रल असिस्टेंस, ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स में भी दिया जाता है, जैसे एक्सेलरेटेड इरिगेशन बेनिफिट्स प्रोग्राम, जैसे राष्ट्रीय कृषि विकास योजना। और जो एससीए है मतलब special central assistance, special central assistance मतलब किसी स्पेशल प्रोजेक्ट के लिए, इसको भी स्टेट्स और यूटीज में दिया जाता है in addition to special component plan, जिसको अब कहा गया है शेड्यूल्ड कास्ट सब प्लान या ट्राइबल सब प्लान, उनके लिए भी स्पेशल सेंट्रल असिस्टेंस दिया जाता है। इसके अलावा जो funds M P L A D S मतलब member of parliament local area development scheme में दिया जाता है, five crore per annum per M P, उसको भी सेंट्रल असिस्टेंस के रूप में ही माना जाता है। जो हमारा ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान रहा दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह, उसमें ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड जो स्कीम्स हैं इनके एक सौ सैंतीस स्कीम्स को रीस्ट्रक्चर किया गया फाइनली छियासठ डिफरेंट स्कीम्स में, जिसमें से सत्रह फ्लैगशिप प्रोग्राम्स को कैटेगराइज किया गया। साथ ही साथ गवर्नमेंट ने एक एक्सपर्ट कमेटी भी सेटअप की which was chaired by who, Mister B K Chaturvedi, जो उस वक्त के Planning Commission के एक इंपॉर्टेंट मेंबर रहे, और उन्होंने अपनी रिपोर्ट सबमिट की दो हज़ार दस, दो हज़ार ग्यारह। और जो फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन रही उन्होंने रिकमेंडेशन दी कि सेक्टर स्पेसिफिक ट्रांसफर होने चाहिए स्टेट्स को सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू, मतलब कि यूनियन गवर्नमेंट अलग अलग सेक्टर्स में कैटेगराइज करे कि एजुकेशन में इतना पैसा, हेल्थ में इतना पैसा, ड्रिंकिंग वाटर में इतना पैसा, सैनिटेशन एटसेट्रा में इतना पैसा, रादर देन अनटाइड फंड, क्योंकि अगर आप अनटाइड फंड देंगे तो हो सकता है स्टेट उसको ऐसे एरियाज में डाइवर्ट कर दे जिससे बाकी सेक्टर्स हो सकता है उसके पिछड़ जाए, पीछे रह जाए। फिर मार्च दो हज़ार पंद्रह में कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स को और कैसे रैशनलाइज किया जाए, एक सब ग्रुप बनाया गया चीफ मिनिस्टर्स का, और ये डिसीजन बेसिकली लिया गया जो गवर्निंग काउंसिल है NITI Ayog की, और गवर्निंग काउंसिल क्या होती है, कौन कंपोनेंट्स होता है, अगले लेक्चर में काफी डिटेल में बात करेंगे। NITI Ayog की गवर्निंग काउंसिल के डायरेक्शन में मार्च पंद्रह में जो ये सब ग्रुप बना चीफ मिनिस्टर्स का, इन्होंने कई सारी रिकमेंडेशन दी। इन्होंने ये भी कहा कि सब ग्रुप के थ्रू जो टीम इंडिया का कॉन्सेप्ट आया है NITI Ayog के इंसेप्शन से, विजन दो हज़ार बाईस, इन सबको अचीव करने की डायरेक्शन में दो ब्रॉड ऑब्जेक्टिव्स क्लियर कट निकल के आते हैं। पहला कि दो हज़ार बाईस तक जो बेसिक एमिनिटीज हैं इनको सब तक पहुंचाया जा सके in equitable and just manner, ताकि लोगों की जो लाइफ है उसको सेल्फ रिस्पेक्ट और डिग्निटी के साथ इंश्योर किया जा सके। साथ ही साथ कि किस तरीके से आप अप्रोप्रिएट अपॉर्चुनिटीज इंश्योर करेंगे सिटीजन्स के लिए ताकि वो अपना फुल पोटेंशियल बेसिकली रियलाइज कर सके। अभी जो एग्जिस्टिंग पचास सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं उनको फिर रैशनलाइज किया गया और उनको रीस्ट्रक्चर किया गया अट्ठाईस अम्ब्रेला स्कीम्स, और कब किया गया? Through the union budget of two thousand sixteen and seventeen. अगर मेजर फीचर आप इस रीस्ट्रक्चरिंग के देखें तो जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स रही इनको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया, एक कोर और दूसरा ऑप्शनल स्कीम्स। जो कोर स्कीम्स हैं सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स की, उनकी जो फंडिंग ऑफ पैटर्न है वो कुछ इस तरह होगा कि अगर कोर स्कीम्स का देखें तो जो हमारी आठ नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, साथ ही साथ थ्री हिमालयन स्टेट्स हैं, उनमें फंडिंग पैटर्न होगा नाइंटी is to ten, मतलब नाइंटी परसेंट सेंट्रल गवर्नमेंट देगी और टेन परसेंट स्टेट गवर्नमेंट को देना पड़ेगा। लेकिन इन एट नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स और थ्री हिमालयन स्टेट्स के अलावा जो बाकी स्टेट्स होंगी उसमें फंडिंग पैटर्न क्या होगा, सिक्सटी फोर्टी, मतलब सिक्सटी परसेंट सेंटर देगा और चालीस परसेंट स्टेट्स देगा। और यूनियन टेरिटरीज में, क्योंकि यूनियन टेरिटरीज तो पूरी तरह सेंटर द्वारा गवर्न होती है, हंड्रेड परसेंट फंडिंग होगी सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू। वहीं जो ऑप्शनल स्कीम्स हैं उसमें जो फंडिंग पैटर्न होगा थोड़ा सा डिफरेंट होगा। उसमें जो ये एट नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं और थ्री हिमालयन स्टेट्स हैं, इसमें एटी ट्वेंटी का रेशियो होगा। मतलब एटी परसेंट फंड कौन करेगा? सेंट्रल गवर्नमेंट, और twenty percent basically state governments, और union territories of course central government fund करेगी हंड्रेड परसेंट। लेकिन ये जो कोर स्कीम्स हैं, खासतौर से social protection, social inclusion, social sector, इनको core of the core basically ensure किया गया है। और जो नेशनल डेवलपमेंट एजेंडा है, जो NITI Ayog की गवर्निंग काउंसिल डिसाइड करती है, उनके हिसाब से जब भी फंड्स अवेलेबल होंगे तो सबसे पहले social protection, social sector, social inclusion की जो स्कीम्स हैं, जिनको कोर ऑफ the core कहा जा रहा है, उनको फंड किया जाएगा, इंप्लीमेंट किया जाएगा। इसके अलावा जो फंड्स हैं ऑप्शनल स्कीम्स के लिए, इनको कौन अलोकेट करेगा? Ministry of Finance as a lump sum. और स्टेट्स के पास चॉइस होगी कि आप चाहें तो कौन सी ऑप्शनल स्कीम को इंप्लीमेंट करना चाहते हैं, आप चाहें तो कौन सी ऑप्शनल स्कीम को इंप्लीमेंट नहीं करना चाहते। नाम ही ऑप्शनल है, आपके पास चॉइस है, लेकिन कोर ऑफ the core में चॉइस नहीं है, कोर में चॉइस नहीं है। फंडिंग पैटर्न कोर और ऑप्शनल स्कीम्स का एक जगह ninety is to ten, sixty forty, eighty twenty and fifty fifty है। जो नेशनल डेवलपमेंट एजेंडा है इसको कौन डिसाइड करेगा? NITI Ayog in coordination with its governing council. साथ ही साथ इन स्कीम्स में फंडिंग क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट भी कर रही है, NITI Ayog का कंकरेंट जुरिस्डिक्शन होगा कि इन स्कीम्स को NITI Ayog भी स्टेट्स के साथ और सेंट्रल मिनिस्ट्रीज के साथ मिलके मॉनिटर कर पाएगी दोस्तों। इसके अलावा थर्ड पार्टी वैल्यूएशन भी कर सकती है NITI Ayog, ये भी NITI Ayog का जुरिस्डिक्शन होगा। दो हज़ार उन्नीस बीस की अगर हम बात देख लें तो ये जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं ये ब्रॉडली दो कैटेगरीज में आप इसको देख सकते हैं, एक core of the core scheme और दूसरा कोर स्कीम्स। अगर हम लिस्ट देखें कि core of the core schemes में क्या है तो छह important core of the core schemes हैं। National Social Assistance Programme, Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Programme, Umbrella Scheme for Development Scheduled Caste, Umbrella Scheme for Development of Scheduled Tribes, Umbrella Scheme for Development of Minorities and Umbrella Programme for Development of Other Vulnerable Groups. ये core of the core schemes हैं। वहीं जो कोर स्कीम्स हैं ये है green revolution, white revolution, blue revolution, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना, Jal Jeevan Mission, Swachh Bharat Mission Urban, Swachh Bharat Mission Gramin, National Health Mission, National Education Mission, National Programme of Mid Day Meals in School, Umbrella I C D S, Integrated Child Development Scheme, Mission for Protection and Empowerment of Women, National Livelihood Mission Ajeevika, Jobs and Skill Development, Environment, Forestry and Wildlife, Urban Rejuvenation Mission, Amrit and Smart Cities Mission, Modernization of Police Forces, Infrastructure Facilities for Judiciary and Rashtriya Gram Swaraj Abhiyan, and finally P M J Y Ayushman Bharat. इसके अलावा twenty third Border Area Development Programme B A D P and twenty fourth Shyam Prasad Mukherjee Rurban Mission S P M R M. अभी जो स्कीम्स हैं, चाहे वो कोर ऑफ the core हो चाहे कोर हो, total six core of the core and twenty four core schemes, total thirty schemes, ये अभी इवैल्यूएशन के प्रोसेस में है कि कितनी इफेक्टिव रही हैं। और जो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन है उनकी भी कई रिकमेंडेशंस के थ्रू इन स्कीम्स को और स्ट्रीमलाइन किया गया है दोस्तों। तो दोस्तों ये हमारा आज का last part of lecture number seven of Indian economy रहा। जो कॉन्वर्सेशन अराउंड की प्लानिंग कैसी रही Indian Economy में हमने फोर्थ लेक्चर में शुरू किया, फिफ्थ लेक्चर में उसको और मैच्योर किया, सिक्स्थ लेक्चर में हमने और डिटेल में एक एक प्लान की डिटेल्स आपके साथ डिस्कस की। जो सेवेंथ लेक्चर है इसमें कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स कि ग्रोथ डेवलपमेंट तो हो लेकिन इंक्लूसिव हो, Resource Mobilization क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट इन्वेस्टमेंट मॉडल्स क्या है, डिफरेंट फेजेस क्या रहे, वो कौन से की स्टेक होल्डर्स रहे, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, प्राइवेट सेक्टर हो या फिर जनरल पब्लिक हो, जिसको इन्वेस्टमेंट की या फंडिंग की रिसोर्सेज की जरूरत है, कैसे मोबिलाइज किए गए, और इक्यानवे के बाद फेज फोर में पूरा सिनेरियो कैसे चेंज हो गया, कब हमने प्राइवेट कैपिटल को एनकरेज किया, कब हमने फॉरेन कैपिटल को एनकरेज करना शुरू किया, क्या वो बेसिकली कंडीशंस रही I am F की बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस के बाद, जिसके बाद हमको प्राइवेट सेक्टर को एक्चुअली लीड पोजीशन में भेजना पड़ा और प्राइवेट पब्लिक सेक्टर को एक बैक बर्नर पे आना पड़ा। साथ ही साथ क्या बेसिकली इंपॉर्टेंट चीजें रही, किस तरीके से, चाहे वो सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स हो, सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हो, जिसके through central government state government मिलके उन सारे प्लान्स को एग्जीक्यूट करवाते हैं ग्राउंड लेवल पर, क्या उनके फंडिंग पैटर्न्स रहे। और इसी के साथ आज का हमारा लेक्चर नंबर सेवन कंक्लूड होता है। लेक्चर नंबर एट जो हमारा होगा वो हमें शुरुआत करवाएगा कि ये सारी चीजें अभी तक कौन कर रहा था, कौन वो सेंट्रल एजेंसी थी जो इन सभी चीजों के लिए रिस्पॉन्सिबल थी। Planning Commission, the all powerful Planning Commission. और क्या वो सिचुएशन रही होंगी जिसकी वजह से फाइनली गवर्नमेंट ने दो हज़ार चौदह पंद्रह में डिसीजन लिया कि Planning Commission अब शायद ऑब्सोलीट हो गई है, इसको रिप्लेस किया जाना चाहिए। किसने इसको रिप्लेस किया?
या किसने इसको रिप्लेस किया, किसके द्वारा इसको रिप्लेस किया गया? NITI Ayog. क्या वो सर्कमस्टांसेस थे, क्या NITI Ayog है, क्या उसका स्ट्रक्चर है, क्या इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स हैं, क्या सर्कमस्टांसेस में NITI Ayog एग्जिस्टेंस में आया, क्या वो इंपॉर्टेंट टारगेट्स हैं, क्या वो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं NITI Ayog के, इन सभी को हम डिटेल में लेक्चर नंबर एट में आपके साथ डिस्कस करेंगे। और in lecture number four, five, six, seven, eight का जो हमारा डिस्कशन रहा about planning process in India, जो अपने आप में एक मेजर चंक है Indian Economy का, उसको भी कंक्लूड करेंगे दोस्तों। मुझे उम्मीद है दोस्तों आज का लेक्चर नंबर सेवन आपको पसंद आया होगा। Stay tuned for our next set of videos. Until then, जय हिंद, जय भारत।